हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट किताब लेकर आया हूं जो कई सारे बच्चे कमेंट्स में पूछ रहे थे। तो जो अरिहंत की किताब है दोस्तों, जनरल नॉलेज 2024 की लेटेस्ट एडिशन हमारे पास आ चुकी है। ओके, तो आज हम इस किताब को कवर करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब होने वाली है फॉर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन दोस्तों। तो मनोहर पांडे जी के ज़रिए से इसको पब्लिश किया गया है एंड बहुत ही शॉर्ट समरी में उन्होंने सारे सब्जेक्ट्स को कवर किए, जैसे ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ओके, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, एनवायरनमेंट इकोलॉजी हो गया, current affairs हो गए। बहुत ही कम पेजेस में उन्होंने क्रिस्प तरीके से कवर किया है जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज हम कोशिश करेंगे दोस्तों कि जितना हो सके उतना कंप्लीट कर सकें किताब, या फिर मैं इसके दूसरा पार्ट भी लेकर आऊँगा। तो कई सारे बच्चे जो है 2023 की जो किताब आई थी हमारी, उस पर बहुत अच्छा रिस्पांस मिला हमको। तो आज 2024 की लेटेस्ट एडिशन भी किताब आ चुकी है। तो I think थोड़ा देरी हो गया एक बुक लाने में, क्योंकि मैं इंडियन पॉलिटी और दूसरी सीरीज़ को कवर कर रहा था। तो मैं सोचा कि चलिए आज हम इस किताब को कवर करते हैं, राइट। तो जैसा मैंने कहा, मनोहर पांडे जी के ज़रिए से पब्लिश की गई किताब है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। एंड शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिए। उसके साथ साथ एक छोटा सा अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं दोस्तों। Proxy Gyan ने upsc एस्पिरेंट्स के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम है जीत निश्चय दोस्तों, ठीक है। जीत निश्चय नाम के जो है इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है, जो upsc 2024 के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं उनके लिए जो हम लोगों ने सिर्फ 50 सीट्स अवेलेबल है। और इस प्रोग्राम में आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस मिले जाएंगे, ओके, एमसीक्यूज दिया जाएगा डेली बेसिस पे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाएगी दोस्तों आपको, right, one on one mentorship रहेगा आपको, स्टूडेंट ओरिएंटेड अप्रोच यहाँ पे दिया जाएगा। इस सारे के सारे फैसिलिटीज़ हैं जो कि सिर्फ आपको एक अफोर्डेबल कोर्स पे लॉन्च किया गया, that is 4999। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 5000 के अंदर अंदर आप इस चीज़ को जो है अचीव कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आपको जो है लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा हमारे चैनल का, Telegram चैनल में आप जाएंगे तो सारे आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी दोस्तों। अगर छोटे से इंस्टीट्यूट में जाएंगे या ऑनलाइन में जाएंगे तो मिनिमम आपको थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड पे करना पड़ेगा। यहाँ 5000 के अंदर अंदर ही आपको ये सारी चीज़ें दी जा रही है विथ आंसर राइटिंग के साथ दोस्तों। बहुत ही अफोर्डेबल सीट्स हैं और सिर्फ 50 सीट्स अवेलेबल है, जल्दी जाइए, ज्वाइन हो जाइए।
तो let's start today's lecture. तो क्या क्या है, पहला जो कंटेंट्स यहाँ पे हम current affairs को कवर कर लेंगे, थर्टी पेजेस का current affairs यहाँ पे रहेगा। ओके, तो उसके बाद हम धीरे धीरे जो है you know will go to the Indian history, geography, Indian polity, okay, Indian economy, general science और जनरल नॉलेज भी होता है उसको हम कवर कर लेंगे। चलिए आ, मैं पहले आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो किताब है ये सारा कुछ ऑलरेडी सेल्फ एक्सप्लेन्ड किताब है, तो ऐसा मत लगाइएगा कि मैं सब कुछ एक्सप्लेन करता जाऊंगा आपको, क्योंकि हमको पूरी किताब कंप्लीट करनी पड़ेगी तो थोड़ा तो टाइम लग जाएगा इसमें। तो मैं जो है वहाँ पे एज it is आपको जो है समझाने की कोशिश करूँगा और जो भी है पढ़ के समझाऊंगा, ऐसा नहीं कि कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स यहाँ पे ऐड करें, क्योंकि ऑलरेडी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन्होंने दे दिया है दोस्तों। ओके, तो दोबारा फिर से सर्च करके दोबारा फिर पॉइंट्स ऐड करके अननेसेसरली आपका भी टाइम वेस्ट होगा, मेरा भी टाइम वेस्ट होगा, राइट, और लेक्चर भी लेंथी हो जाएगा, आपको देखने में भी इंटरेस्ट नहीं आएगा। Manohar Pandey जी ने सब कुछ जो है क्रिप्स में और सिंगल पॉइंट्स में यहाँ पे एक्सप्लेन कर रखा है, तो उसी को मैं समझाता चलूँगा। ऐसा मत समझिएगा कि सर आप जो है देख के पढ़ा रहे हैं या फिर पढ़ते चले जा रहे हैं या फिर you know क्या बोलते हैं उसको कि आप कुछ समझा नहीं रहे हैं, ऑलरेडी सेल्फ एक्सप्लेन है दोस्तों। ठीक है, तो कई सारे बच्चों को जो है किताब एक्सेस नहीं होती, तो उनके लिए हम इसको लेक्चर लेकर आ रहे हैं, राइट। कोशिश करूँगा सब कुछ समझाने की, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो है हमारा नेशनल current affairs है दोस्तों। ऑब्वियसली जब भी नेशनल current affairs की बात आती है तो हम लोग जो है पहले इकोनॉमिक से ही शुरुआत करते हैं दोस्तों, जो यूनियन बजट होता है। तो इस साल का जो बजट था 2023-24 जो फरवरी फर्स्ट 2023 को लाया गया था, ये तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, सबको पता होनी चाहिए कि इसमें क्या समझा रखा है। तो इस बार यहाँ पे देखिए आप सेवन प्रायोरिटीज़ यहाँ पे दी रखी है। पहला हो गया इंक्लूसिव डेवलपमेंट, दूसरा हो गया reaching the last mile, infrastructure investment, unleashing the potential, financial sector, green growth and youth power. ठीक है, तो इस सेवन टॉपिक्स पे हमारा जो बजट था इस साल का, इस पे फोकस रखा गया। चलिए अभी थोड़ा हाईलाइट्स देख लेते हैं। जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था दोस्तों is almost three times of the capital expenditure in 2019-20। ठीक है, 2019 का 20 का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था उससे तीन गुना ज़्यादा हमको देखने को मिला इस बार 2023 और 24 में, right. So fiscal deficit estimated to 5.9% of GDP. Tax exemption 7 lakh per year रख दिया गया है दोस्तों, पहले 5 लाख का था, अभी 7 लाख रख दिया गया। Agriculture credit target to be increase to 20 lakh crore. और पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान ये लॉन्च किया गया, पहली बार जो है पैकेज दिया गया दोस्तों for assistance of traditional artisan and crafts people. उसका new sub scheme of PM Matsya Sampada Yojana launch किया गया दोस्तों। यहाँ पे 6000 करोड़ का टारगेट रखा गया है फॉर फिशरमैन के, ताकि उन लोगों को सारी सहूलतें प्रोवाइड किया जाए। उसके साथ साथ उनको जो है माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स को कनेक्ट किया जाएगा दोस्तों। Basically they are going to develop a value chain efficiency दोस्तों, एक वैल्यू चेन मार्केट यहाँ पे डेवलप करने की बात की गई है।
नेक्स्ट बात करें capital outlay of 2.40 lakh crore has been provided for the railways के लिए। ये भी इंपॉर्टेंट है बजट कितना अलोकेट किया गया रेलवेज के लिए? दो लाख चालीस हज़ार crore. The highest ever outlay is about nine times the outlay maintain two thousand twenty thirteen and fourteen. Okay, तो 2013 और 14 से अगर आप कंपेयर करेंगे तो नौ गुना ज़्यादा, नाइन टाइम्स ज़्यादा यहाँ पे किया गया। Okay, so finance minister Nirmala Sitharaman increase allocation to defence budget. Okay, and कितना कर दिया गया है टोटल यहाँ पे देख सकते हैं आप five lakh ninety three thousand five thirty seven crore यहाँ पे इंक्रीज किया गया है। For 2022-23 the budgetary allocation outlay जो था 1.52 लाख करोड़ था। ओके, और रिवाइज एक्सपेंडिचर कितना रखा है 1.50 लाख करोड़। और सिर्फ डिफेंस पेंशन वालों के लिए सेपरेट one lakh thirty eight thousand crore allocate किया गया है। उसके बाद one time new small saving scheme Mahila Samman saving certificate भी अवेलेबल किया गया है दोस्तों, जो कि 2025 तक ये दिया जाएगा। उसका this will offer deposit facility up to two lakh in the name of women और girls for the tenure of two years दोस्तों। और इंटरेस्ट कितना मिलेगा? 7.5% इंटरेस्ट मिलेगा। 157 न्यू नर्सिंग कॉलेजेस एस्टेब्लिश किए गए। National digital library for children and adolescent setup किया गया। और जो भी बिजनेस होते हैं एस्टेब्लिशमेंट के लिए, so they have required to be submit the PAN number, ताकि वो जितने भी गवर्नमेंट एजेंसी हैं वहाँ पे कनेक्ट हो पाए दोस्तों। उसके बाद आता है एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम। ओके, तो ये पहले बजट में भी इसको डिस्कस किया गया था इन द 2022-23 में भी। ओके, तो अभी जो एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम है covering 500 blocks has been launched for the saturation of government programs, right? And outlay of PM Awas Yojana is being enhanced 66% to over 79,000 crore दोस्तों। Okay. उसके बाद 100 labs for developing application using 5G services setup किए गए। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो कि 19,000 करोड़ पे इसको सेटअप किया गया दोस्तों। उसके बाद phase three of e courts project to be launch with an outlay of 7,000 crore, ठीक है। उसके बाद government to provide higher limit of 2 lakh per member. And some notable achievements की बात करें, क्या क्या हम लोगों ने अचीव किया है इतने सालों तक। पहला है 11.7 करोड़ हाउस होल्ड टॉयलेट्स बनाए गए दोस्तों। This is very important achievement actually. 11 crore household toilets हमने बनाए अंडर स्वच्छ भारत मिशन। उसके बाद 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए अंडर उज्ज्वला योजना, ठीक है। उसका 220 करोड़ कोविड वैक्सीनेशन दिए गए दोस्तों, कितने लोगों को? 102 करोड़ लोगों को, याद रख लीजिए। ओके, वैक्सीन कितने थे? 220 करोड़ थे। उसके बाद 47.8 करोड़ पीएम जनधन बैंक योजना खोले गए, उसके अंदर अकाउंट्स खोले गए। Insurance cover of 44.6 crore person under PM Suraksha Bima Yojana लाया गया। उसके बाद क्या कैश जो कैश ट्रांसफर था 2.2 लाख करोड़ टू ओवर 11 करोड़ फार्मर्स को दिए गए अंडर पीएम किसान सम्मान निधि योजना।
चलिए अभी इकोनॉमिक सर्वे के बारे में जान लेते हैं क्या आया था। सो इकोनॉमिक सर्वे जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन जी के जरिए से बनाया गया था, तो इस बार जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इंडिया का जीडीपी ग्रोथ जो है वो अबाउट 7% ग्रो होने वाला है इन रियल टर्म्स, ओके। और फॉरकास्ट जो किया था फॉर 2024 इट विल बी 6 टू 6.8%, ठीक है, आने वाले फिस्कल ईयर 2024। The gross tax revenue registered 15.5%, okay. और central and state government budget का जो एक्सपेंडिचर था हेल्थ सेक्टर की बात करें तो कितना हुआ दोस्तों, 2.2%। तो अभी इसकी बात की जा रही है कि इसको इंक्रीज करके एटलीस्ट 3.5% तक लाने की बात की जा रही है। सोशल सेक्टर एक्सपेंडिचर की बात करें इंक्रीजेस टू 21.3 लाख करोड़, पहले 9.1 करोड़ था, अभी इसको इंक्रीज करके 21.3 लाख करोड़ लाया। India declare net zero pledge by 2070, याद रख लीजिए, this is very important, okay. So हम लोग नेट जीरो एमिशंस 2070 तक अचीव कर लेंगे। And India achieve its target of 40% of installed electric capacity from non fossil fuels, okay. So fossil fuels क्या क्या होते हैं, ओके, जो रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल होते हैं दोस्तों, बिकॉज जैसे कोल हो गया है, ये सब चीज़ें से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। बट इंडिया ने 40% का टारगेट अचीव कर लिया है with the generation of the electric capacity from non fossil fuels. National green hydrogen mission जो कि 2047 तक हम लोग एनर्जी इंडिपेंडेंट बनने वाले हैं, this is also important. Private investment in agriculture increases to 9.3%, याद रख लीजिए, ओके, जो एग्रीकल्चर में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट था उसको इंक्रीज कर दिया गया। Institutional credit to agriculture sector is continue to 18.6 lakh crore और ओवरऑल जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है वो 3.7% है। और वही बात करें इंडिया का share in old commercial service exports की बात करें 4% हो गया। And India is the largest recipient of remittance receiving 100 billion dollar, कितना, 100 billion dollar, okay, in 2022, largest recipient of remittance होगा। पहले हम लोग 83, 86 पे थे, अभी 100 बिलियन आ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट थोड़ा इंपॉर्टेंट current affairs देख लेते हैं। तो पहला जो है यहाँ पे सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे 2023 के बारे में बात की गई। This year the parade was special with many events taking place for the first time, and it was first time जो प्रेसिडेंट ऑफ इजिप्ट थे, जिनका नाम क्या था, Abdel Fattah al Sisi, had been invited as a chief guest of Republic Day. ये पहली बार है दोस्तों, फर्स्ट टाइम हम लोगों ने इजिप्ट के प्रेसिडेंट को बुलाया। For the first time 12 women riders were the part of border security force, okay, जो कैमल कंटिंजेंट के थे, right? And their formation of like Bhim and Bajrang showcase the Kartavya Path for first time. During the beating retreat ceremony, 3D anamorphic projection was held for the first time दोस्तों।
उसके बाद world first intranasal COVID nineteen vaccine unveiled. हमारे जो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर मनसुख मंडाविया, उन्होंने दुनिया का पहला इंट्रानेसल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इंट्रोड्यूस किया। इंट्रानेसल मतलब जो नोस में दी जाती है दोस्तों। ओके, सो इसका नाम है इनकोवैक in New Delhi on January 26 2023। किसने डेवलप किया? By Bharat Biotech International Limited in collaboration with Biotechnology Industry Research Assistance. So iNCOVACC has priced as 325 पर डोज। ओके, 325 रुपये रहेगा एक डोज के लिए। And it has used adenovirus vectored vaccine दोस्तों। बहुत सारे हैं, आरएनए वैक्सीन डेवलप हुए हैं, डीएनए वैक्सीन डेवलप हुए हैं, तो ये जो है एडिनोवायरस वेक्टर्ड वैक्सीन से इसको डेवलप किया गया। उसके बाद government launch UWIN. Okay, after the success of CoWIN platform, government has now replicated to set up a electronic registry for routine vaccination, जिसका नाम है यूविन। पहले कोविन आपको पता होगा, बहुत सारे लोगों के पास एप्लीकेशन था दोस्तों। अभी गवर्नमेंट ने इसको थोड़ा मॉडिफाई करके यूविन लॉन्च किया है। Named UWIN has been launch in the pilot mode in 2 district of each state. ठीक है, and it is to digitalise the Indian national या फिर यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। ठीक है, उसका Moidam nominated for UNESCO World Heritage Site. So PM Modi has selected the Pyramid of Assam as the country's sole nomination for UNESCO World Heritage Site out of 52 heritage site on January 24, 2023. Okay, याद रख लीजिए। सो असम में अगर आप सर्च करेंगे pyramid of Assam, you will get a very beautiful place वहाँ पे है। ओके, जिसे मॉइडम भी कहते हैं। तो हमारे narendra modi जी ने इनको अडॉप्ट नॉमिनेट किया है for UNESCO heritage site. And the Ahom era Moidam cemetery of the royal family in Assam, Charaideo district will be India's only nomination for the UNESCO World Heritage Site. उसके बाद Andaman island named after Paramvir Chakra awardees. Okay, यहाँ देख लीजिए। सो 21 लार्जेस्ट अननेम्ड आइलैंड्स थे ऑन अंडमान निकोबार आइलैंड, तो जो 21 परमवीर अवार्डीज थे दोस्तों उनके नाम पे रखा गया है। ओके, यहाँ पे आप सारे के सारे नेम्स देख सकते हैं। उसका ब्रांड गार्डियनशिप इंडेक्स 2023 रिलीज्ड। हमारे जो इंडिया के बिलियनर हैं Mukesh Ambani ji, rank number 1 among Indians and second in globally. Okay, so India की बात करें तो इंडिया में जो है इनका रैंक फर्स्ट आता है, और ग्लोबल की बात करें सो ग्लोबल में इनका रैंक क्या आता है दोस्तों, सेकंड आता है। ठीक है, publisher January 20, 2023। He has overtaken the likes of Satya Nadella of Microsoft and Google Sundar Pichai to be ranked number 1 in India, और सेकंड जो है ग्लोबली आते हैं। सो निविडिया के जो सीईओ है Jensen Huang and Reliance Industry के मुकेश अंबानी और rank first in the index दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
India scientist made first of its kind discovery on Mars. The first instance of solar electromagnetic waves has been discovered by Indian researchers on January 16, 2023. जी हाँ, तो पहला जो सोलर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स था has been discovered by Indian researchers. The result were established during the uh, information from the Mars atmosphere and volatile evolution, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम मैवन भी कहते हैं दोस्तों। ओके, मैवन भी कहते हैं, जो National Aeronautics and Space Administration NASA वालों का एक मिशन था। Using high resolution electric field data from MAVEN's captured Langmuir probe and wave sensors. Okay, scientists have detected the lone waves in the Martian magnetosphere. उसके बाद 112 feet tall Adiyogi Shiva statue unveiled दोस्तों। Okay, so 112 feet face of Adiyogi, the source of yoga, was unveiled at Sadhguru Sannidhi at in Chik Chikkaballapur near Bengaluru दोस्तों। यहाँ देख लीजिए। सो यहाँ से बेंगलुरु से हार्डली एक आपको 80 टू 100 किलोमीटर्स रहेगा। ओके, एक स्टैचू को अनवील्ड किया गया near Chikkaballapur. Statue unveiled by Karnataka Chief Minister Basavaraj Bommai in the presence of Sadhguru दोस्तों, founder of Isha Foundation. Okay, so Adiyogi Divya Darshanam, a unique 14 minute video imaging show mapped about 112 foot Adiyogi. Okay, and uh, next है हमारा Arogya Maitri project announce. Prime Minister Narendra Modi has announced a new Arogya Maitri project on January 14. इस प्रोजेक्ट में क्या क्या किया जाता है? So India will provide the essential medical supply to the developing countries. जो भी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस से अफेक्ट हुए हैं, नेशनल डिजास्टर से अफेक्ट हुए हैं, उन लोगों के लिए एक एसेंशियल मेडिकल सप्लाईज दी जाएगी दोस्तों। So PM propose to set up a centre of excellence to facilitate development, and PM also announced this at concluding the session of two-day virtual Voice of Global South Summit. Okay. चलिए next, world longest river cruise MV Ganga Vilas has been launch दोस्तों। हमारे Prime Minister Narendra Modi flagged off the world longest river cruise MV Ganga Vilas and inaugurated tent city in Varanasi दोस्तों। ओके, तो हमारे जो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं उन्होंने दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज, याद रख लीजिए, very very important, okay, river cruise जिसका नाम है एम वी गंगा, उसको लॉन्च किया है और यहाँ पे जो है टेंट सिटी भी इनाग्रेट किया है दोस्तों वाराणसी में। And M V Ganga Vilas has 3 decks with all luxury amenities. उसमें 18 सूट्स हैं, 36 टूरिस्ट यहाँ पे आएंगे और ये 51 डेज का ट्रैवल रहेगा दोस्तों। ओके, 3200 किलोमीटर्स का। Reach Dibrugarh in Assam via Bangladesh, crossing 24 river, 27 river system. उसके बाद National Youth Festival 2023 held. Prime Minister Narendra Modi, okay, Prime Minister Narendra Modi inaugurated a National Youth Festival 2023, right, in the birth anniversary of Swami Vivekananda. It was organized in the twin city of Hubballi, Dharwad, Karnataka, दोस्तों. And a successful test launch of Prithvi 2. DRDO successfully carried out a training launch of short-range ballistic missile in Prithvi 2, and it is launched from the integrated test range Chandipur, Odisha coast. Okay.
उसके बाद आता है Joshimath declare as landslide subsidence zone. This is very very important. हर साल यहाँ पे लैंडस्लाइड्स होते रहते हैं दोस्तों, जो उत्तराखंड में है। सो यहाँ पे इसको लैंडस्लाइड सब्सिडेंस जोन रखा गया है। Joshimath is a gateway to Hemkund Sahib and Badrinath दोस्तों। Big cracks has been seen between the people houses and roads. उसके बाद बात करें सेवेंटीथ प्रवासी भारतीय दिवस जो कि होता है जनवरी एट दो हज़ार तेईस में। ओके, सो सेवनटीन्थ यहाँ पे हुआ था in collaboration with the government of Madhya Pradesh. और इसकी जो थीम है वो याद रख लीजिएगा, that is क्या है दोस्तों, reliable partners okay for India, okay progress in Amrit Kaal, okay progress in Amrit Kaal. India surpassed Japan to become third largest auto market globally. जी हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। India surpassed Japan on January 8, 2023 in terms of auto sales in 2022 and becomes the third largest auto market globally for the first time. उसका DRDO developed unmanned vehicle दोस्तों, DRDO जो कि defence research and development organisation है, has developed an unmanned aerial vehicle on January 7th with the name of targeting logistic operation with the Himalayan border. The aircraft has been displayed by DRDO at 108 Indian Science Congress held in Nagpur, Maharashtra. Okay. This UAV can fly with a load of 5 to 25 kg and also capable of dropping bombs in enemy territory. Okay. So National Green Hydrogen Mission approved. The Indian government has approved the National Green Hydrogen Mission with an initial outlay of 19,744 crores on January 4, 2023. The mission aims to make India to global hub for the production and utilization of green hydrogen. Okay. तो जैसा मैंने आपको बजट जब डिस्कस कर रहा था तब मैंने आपको बताया था कि इंडिया ने 19,744 करोड़ अलोकेट किया है दोस्तों for national green hydrogen mission. Okay, और 2047 तक हम लोग जो है एनर्जी इंडिपेंडेंट बन जाएंगे। So India took over the leadership of Asia Pacific Postal Union. So India has taken over the leadership of Asia Pacific Postal Union on January 3rd, 2023. Okay. So Dr. Vinay Prakash Singh will take over the charge of Secretary General of Union for tenure of कितने सालों तक? चार सालों तक दोस्तों। कितने सालों तक? फोर इयर्स तक। Okay, and India largest single unit of women peacekeepers has been taken place. So it is mentioned on January 6, 2023 that India will deploy a platoon of uh, women peacekeepers to UN mission in Sudan, दोस्तों. Okay, this will be India's largest single unit of women peacekeepers जो UN mission में लॉन्च किया गया है, जहां पे पहली बार ऑल वुमेन कंटिंजेंट रहेंगे in Liberia in 2007. The deployment in AB Sudan will be also herald India's intent of increasing significantly the number of Indian women in peacekeeping contingents. ठीक है, चलिए नेक्स्ट न्यूज है, three more sites added to UNESCO tentative list. जी हाँ, क्या क्या है? सन टेम्पल एट मोधेरा जो कि Vadnagar town में है गुजरात के। And rock cut relief sculptures of Unakoti in Tripura. Okay, and, uh, ये सब कुछ यहाँ पे ऐड किया गया था। सन टेम्पल जो होता है मदेरा में is dedicated to Surya Dev and is situated on the left bank of Pushpapati river in tributary of river Rupan. Okay, चलिए देखिए सारा स्टैटिक न्यूज़ भी यहाँ पे दे दिया गया है, current affairs भी आपको दे दिया गया है। जस्ट आपको स-, पढ़ के एक बार दो तीन बार वीडियोस देख के याद कर लेना पड़ेगा, बस उतना ही। Okay, so social progress index release दोस्तों, जी हाँ, SPI for state and district of India as mandate by EAC PM was released on December 20, 2022. It was released by Economic Advisor Council to Prime Minister along with the Institute for Competitiveness and Social Progress Imperative. The top 3 performing districts कौन से हैं? शिमला हिमाचल प्रदेश का, सोलान है और आइजवाल है मिजोरम में। Millet Food Festival held. Prime Minister Narendra Modi has called upon the members of the parliament to make the International Years of Millet 2023 as a mass movement दोस्तों, जी हाँ, तो जब बीजेपी की पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग हो रही थी तो हमारे मोदी साहब ने इसके बारे में जिक्र किया था दोस्तों। And PM Modi along with other attendees as lunch in parliament where millet dishes were served. Okay, and new national food processing policy को लॉन्च किया गया है। Centre has completed the consultation process, जी हाँ दोस्तों, on new national food processing policy. और यहाँ पे जो मिनिस्टर हैं प्रहलाद सिंह पटेल, उन्होंने कहा है कि minister has approved the 41 mega food park for the assistance under Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana. कितने? 41 मेगा फूड पार्क्स दोस्तों, ठीक है। Next, Gaya and Nalanda selected for Swadesh Darshan 2.0 scheme दोस्तों, जी हाँ, central government inform December 19 2022 that Gaya and Nalanda in Bihar has been included by the government of India under Swadesh Darshan 2.0 scheme, ठीक है। चलिए next, Punaura Dham in Sitamarhi district of Bihar has been selected for development under Prasad scheme of government of India. And INS Mormugao commissioned by the Defense Minister in Mumbai. INS Mormugao commissioned by the Union Defense Minister Rajnath Singh on the eve of Goa Liberation Day on December 19, 2022. INS Mormugao is the second ship of the Visakhapatnam class stealth guided missile, missile destroyer थी दोस्तों, तो इसको फाइनली कमीशन कर दिया गया है। And named after the port city in Goa, this stealth destroyer कितना है? 163 मीटर्स लॉन्ग है, जी हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और 17 मीटर्स वाइड रहेगी दोस्तों। इसका डिस्प्लेसमेंट आके आपको 7.4 टन्स रहेगा। चलिए 7400 टन्स होगा I think. So India successfully tested nuclear capable Agni 5 missile. India successfully carried out the night trials. Okay, याद रख लीजिए कौन से trials, not day trials, it's a night trials. Okay, of, uh, Agni 5 nuclear capable ballistic missile on December 15, 2022. Agni 5 is developed by DRDO and Agni 5 missile is capable of striking targets at range up to 7000 kilometers with a very high degree of accuracy दोस्तों. This is also important. ठीक है.
उसके बाद Indian Navy gets fifth Scorpene class submarine INS Vagir इसका नाम है। Okay, so fifth Scorpene submarine Vagir of project 75 Kalvari class submarine has been delivered to Indian Navy by Mazagon Dock Shop Builders, okay, ship builders. INS Vagir can undertake anti-surface, anti-submarine intelligence gathering, mine laying दोस्तों। उसका central bank digital currency okay launch. RBI has launched the pilot for central bank digital rupee for wholesale segment. Okay, so RBI announced this in the statement on opera-, operationalization of central bank digital currency wholesale. ये थोड़ा टंग ट्विस्टर निकला भाई। The 9 bank selected for the pilot कौन से कौन से हैं? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, bank of Baroda, Union Bank of India, HDFC bank, ICICI bank, Kotak Mahindra, Yes Bank और IDFC and HSBC bank है। यहाँ पे जो है 9 बैंक्स में digital currency wholesale pilot batch को लॉन्च किया गया है। चलिए, so prime minister Modi ji flagged off sixth Vande Bharat train दोस्तों। ओके, हमारे prime minister narendra modi inaugurated sixth Vande Bharat Express train on December 11, 2022. This Vande Bharat Express will run on Bilaspur to Nagpur and government proposes to run 75 Vande Bharat Express trains in the country by 15th August 2023. Okay, तो अभी इस साल के 15 अगस्त तक हम लोगों ने ये डिसाइड करके थे कि 75 जो है वंदे भारत ट्रेन को हम रन करेंगे। Next, India assume G20 presidency. As India assumed G20 presidency on December 1st, 2022, 100 centrally protected monuments, including UNESCO World Heritage Sites, spread across the country were lit up bearing the G20 logo. Okay. The monuments that were lit up included Red Fort, Royal Palace, Sanchi Stupa, Kumbhalgarh Fort, okay, Shankaracharya Temple, Five Ratna, सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया। नेक्स्ट आता है India assume presidency of the UNSC दोस्तों। जी हाँ, India has assumed the presidency of UNSC on December 1st, 2022. For the month of December 2022, India will be the president for the UNSC. Okay, for 1 month as a 2-year term. India as a non-permanent member of the UN. So, आप सभी लोग पता है क्योंकि अभी तक हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर ही है दोस्तों, हमको अभी परमानेंट मेंबर बनाया नहीं है। ओके, ऑन दिसंबर 31 2022. चलिए next, India's first private space vehicle inaugurated. Agnikul Cosmos launch India का पहला private launch pad and mission control centre at Satish Dhawan Space Centre दोस्तों on November 20, 2022. Agnikul Cosmos is a China, Chennai, not China, it's a Chennai based space tech startup company और इसको इनॉग्रेट किया था हमारे इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ जी। ओके, याद रख लीजिए इंडिया का पहला प्राइवेट लॉन्च पैड है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये शब्द इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्राइवेट लॉन्च पैड जहाँ पे रॉकेट्स को लॉन्च किया जा सकता है। ओके, कहाँ पे? Agnikul Cosmos launch India first private launch pad and mission control centre at Satish Dhawan Space Centre.
उसके बाद yak approved as a food animal दोस्तों, food safety and standard authority of India has approved Himalayan yak as a food animal on November 26, 2022. This move is expected to help check decline in the population of the high altitude bovine animal, okay, by making it as a part of conventional milk and meat industry. And next है इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग 2022 में हुआ था। It is an annual apex level regional strategic dialogue है दोस्तों। कहाँ पे हुआ था? न्यू दिल्ली में हुआ था। Okay, next India took over the chair of global partnership in AI, याद रख लीजिए। So India has took over the chair of global partnership in artificial intelligence from France, and the Ministry of State for Electronics and Information Technology will represent country in meeting in Tokyo. Already represent कर चुके हैं। India rank 61st in the network readiness. This is very very important. ये जो रिपोर्ट्स होते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों। जैसा इससे पहले मैं आपको बताया था सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स भी आया था, ओके, उससे पहले हमने पढ़ा, अ, brand guardianship index, okay, BGI. अभी तीसरा आप पढ़ रहे हैं हम लोग जो कि एनआर है दोस्तों, network readiness index. So India rank 61st in the network readiness index 2022 जो कि रिलीज किया गया नवंबर 19 को। And this index was prepared by US based Portulans Institute, an independent non profit research and educational institute. Okay, so India का जो स्कोर है वो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इम्प्रूव हुआ है दोस्तों फ्रॉम 49 टू 51 इन 2022। ठीक है, चलिए next Kashi temple Sangamam held की बात करें, PM narendra modi inaugurate Kashi temple Sangamam, a month long programme organised in Varanasi. The objective of the program is to celebrate, reaffirm, rediscover the age old links between Tamil Nadu and Kashi. ठीक है, next power system operation corporation limited rename किया गया है। जी हाँ, इंडिया का जो नेशनल ग्रिड ऑपरेटर है power system operation corporation has announced that it has changed its name to Grid Controller of India. This is very very important. Okay, Grid Controller of India, okay, on November 18, 2022. The name has been changed to reflect the critical role of grid operators in ensuring integrity, reliability, economic resilience and sustainable operation. उसके बाद है fourth phase of digital Shakti campaign launched. Okay, जो डिजि-, अ, डिजिटल शक्ति थी कैंपेन, जो कि एक एक्चुअली एक कैंपेन लॉन्च किया गया था by national commission for women. Okay, उसका 4.4 वर्जन आ चुका है, नवंबर 16 को लॉन्च किया था, ताकि वुमेन्स को डिजिटली स्किल कर पाए, उसको एम्पावर कर पाए, ओके, साइबर स्पेस में इनको ओके इंट्रोड्यूस कर पाए दोस्तों। Next, India's first private rocket Vikram S has been launch. India का पहला प्राइवेट डेवलपली रॉकेट, ओके, याद रख लीजिए, इस रॉकेट को जो है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के जरिए से डेवलप किया गया, जिसका नाम है विक्रम यस।
Okay, the launch of the Vikram S rocket by ISRO is a historic moment, and the launch of India's first privately developed rocket was a technology, okay, demonstration to showcase the capabilities of the company. Right. उसके बाद president attended the Janjatiya Gaurav Divas programme. जी हाँ, president Draupadi Murmu attended the state level programme of Madhya Pradesh on the occasion of Janjatiya Gaurav Divas. और जो आदिवासी आइकॉन जो है बिरसा मुंडा जी, उनके, अ, बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने में इस दिवस को मनाया जाता है। उसके बाद SC announced forced conversion as a very serious issue. जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट जो है नवंबर 15 को एक जजमेंट लेकर आई थी। उन्होंने बताया कि जो एक सीरियस इशू हमारे सिक्योरिटी ऑफ नेशन को अफेक्ट कर रहा है, यहाँ पर उन्होंने ऑब्जर्व किया कि ये जो मैटर है response to the weak, okay, कि जिस तरह से कन्वर्ट किया जा रहा है, फोर्स कन्वर्जन कर रहे हैं from one religion to another religion, उस पर you know, uh, focus करना चाहिए दोस्तों। Okay, the Supreme Court has directed the centre to take a stand on the matter and file a response in a week. Okay, next 2022 declare as an ASEAN India friendship year. जी हाँ, the year 2022 has been declare as ASEAN India friendship year and, uh, ASEAN India commemorate 30 years of partnership दोस्तों। Okay. Next, 19th ASEAN India summit held in Cambodia. The Vice President of India led Indian delegation at 19th ASEAN India summit in Phnom Penh, Cambodia में. The Vice President hailed the deep cultural and economic civilization ties. Okay. चलिए, so logo, theme and website of India's G20 presidency unveiled दोस्तों। Prime Minister narendra modi unveiled logo, theme and website of India's G20 presidency. And logo आपने देखा होगा, ओके, बीजेपी पार्टी के जैसा ही सिंबल है वो, ओके, कमल का फूल है, उसके ऊपर जी ट्वेंटी लिखा होता है। Okay, so this is created with the four colours of India's national flag and represent sitting atop lotus. Okay, next बात करें तो Supreme Court upholds 10% quota for EWS. Okay, important. तो Supreme Court upheld the 10% reservation for the economical weaker section among the forward caste in the government jobs colleges. Okay, a bench comprising CJI UU Lalit, 1 minute दोस्तों. So a bench comprising CJI UU Lalit and Justice Dinesh Maheshwari, और उसमें रविंद्र भाट जी भी थे और जेपी परदीवाला भी, इन्होंने जजमेंट को डिलीवर किया दोस्तों कि हम लोग अभी जो 10% प्रोवाइड की गई है वीकर सेक्शंस के लिए, आ, उनको जो है अपहेल्ड किया गया है, right? So UDISE plus report release. The number of children entering the pre-primary class in 2021-22 has declined by 30%. बहुत ही चिंताजनक बात है ये. Okay. So total of 94.95 lakh students enter pre-primary school in 2021-22, जो कि हमको 10% देखने को मिला, का, कम देखने को मिला compared to the previous years. Okay. And, uh, enrollment in primary school from class 1 to 5 also saw a drop.
उसका centre to grant citizenship to minorities of Gujarat दोस्तों। Union government has decided on November 1st 2022 to grant Indian citizenship to minorities from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan. Okay. Center to grant citizenship to Hindus, Sikhs, Buddhists, Jains, Parsis and Christians currently living in two districts of Gujarat. उसके बाद पीएम अटेंडेड मनगढ़ धाम की गौरव गाथा। हमारे narendra modi साहब attended a public programme Mangarh Dham की गौरव गाथा। He paid homage to the sacrifices of unsung tribal heroes. जी हाँ दोस्तों, जो भी ट्राइबल हीरोज हैं जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानी देकर हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में, आज़ादी में हिस्सा लिया था। So as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav, the government has initiated several steps to celebrate unsung tribal heroes of freedom. ठीक है, चलिए अभी हम एंटर कर देते हैं इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट current affairs में दोस्तों। तो इंटरनेशनल की पहली न्यूज़ अगर देखा जाए तो यहाँ पे मेंशन किया है कि international day of education 2023 dedicated to Afghan girls दोस्तों। जी हाँ, UNESCO has decided, so UNESCO has decided to dedicate the International Day of Education to celebrate on January 24, 2023 to Afghan girls and women दोस्तों। Currently around 80% of the Afghan girls and young women of the school age are out of school. Sorry. And इसीलिए इनके लिए डेडिकेट किया गया है। So World Economic Forum meet 2023 की बात करें, the annual meeting of World Economic Forum 2023 held in Davos, Switzerland from January 16 to January 20, 2023. The theme for this year meeting was cooperation in the fragmented world. This is very important दोस्तों। क्या है थीम, क्या है याद रख लीजिए, uh, cooperation in the fragmented world. The goal of WEF was to promote innovation solution and to encourage cooperation between government and business sectors. ठीक है, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है Chris Hipkins sworn in as New Zealand Prime Minister. So Labour leader Chris Hipkins was sworn in as New Zealand Prime Minister, uh, in a formal ceremony in January 20, 2023, and Hipkins was a minister for police, education and public service as well as leader of the house. And Chris जो है उन्होंने जेसिंडा अर्डर्न को रिप्लेस किया है दोस्तों। उसके बाद यूनिसेफ की रिपोर्ट निकल कर आती है ऑन चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट। तो उन्होंने बताया है कि जो ट्रेंड्स हैं चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट में उसके बारे में इसमें पब्लिश किया हुआ है। As per the report, estimated 5 million children died before their fifth birthday and another 2.1 million children and youth aged between 5 to 24 years lost their lives दोस्तों। ठीक है, and UN report on ozone hole की बात करें, according to the UN backed report created by international body of experts, the earth ozone layer is on track to completely recover within 4 decades. But anyhow, अभी रिसेंटली मैं जब डीसीएस सीरीज को कर, अ, कवर कर रहा था वहाँ पे मैंने बताया कि अभी ओजोन में और भी गेन टू होल पाया गया है दोस्तों। जी हाँ, तो चिंता करने की कोई बात नहीं। साइंटिस्ट ने कहा है कि ड्यू टू जो फॉरेस्ट फायर्स होते हैं ना, जो वाइल्ड फायर्स होते हैं, लास्ट ईयर भी इसी तरह का होल हमको देखने को मिला था 2019-20 में, बट ऑटोमेटिक वो रिकवर हो चुका था दोस्तों।
So forest fires, wild fires ज़्यादा होने की वजह से, अ, इस तरह का होल हमको पाया गया है, बट, अ, दुनिया लगी पड़ी है कि इस होल को कवर करे और जो ग्रीन हाउस गैसेस का उसका एमिट कम किया जाए और क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को कंट्रोल किया जाए, सब कुछ प्रेश-, अ, मेजरमेंट्स लिया जा रहा है। And ozone is a special form of oxygen with a chemical formula O three दोस्तों, right. Uh, so ozone layer depletion leads to an uptick in incidence of skin cancer and cataracts in human. उसका बाद Pushpa Kamal Dahal Prachanda appointed as PM of Nepal दोस्तों। अ, प्रेसिडेंट जो है Bidya Devi Bhandari of Nepal has appointed Pushpa Kamal Dahal Prachanda as a new prime minister of Nepal on December 25 2022 दोस्तों, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Prachanda will become the prime minister for third time. And next Sitiveni Rabuka become the PM of Fiji दोस्तों, December 24 after a coalition party voted narrowly to install him as a leader of the country. And Taliban banned university education for Afghan girls. Taliban government has passed an order to suspend university education for all female students in Afghanistan. The education ministry under Taliban regime said that this decision was made in cabinet meeting and the order will go into effect immediately. Resolution on education for democracy adopted. So United Nations General Assembly adopted a resolution जिसका नाम है एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी, ओके, ताकि राइट टू एवरीवन जो है, uh, एजुकेशन मिले, right to education for everyone. And this resolution which was co-sponsored by India recognized education for all, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Leo Varadkar elected as the PM of Ireland दोस्तों। Indian origin Leo Varadkar was elected as prime minister of Republic of Ireland for the second time. Okay, he took over the Micheál Martin under an arrangement struck between the two parties. Okay. So US President Joe Biden signed a gay marriage legislation दोस्तों, जी हाँ। So United States के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन साहब, अ, उन्होंने एक गे मैरिज लॉ के ऊपर साइन किया है। And this law protect love strike a chord against hate in all its form दोस्तों। Okay. This law establish statutory authority for same sex and interracial marriages. The House of Representative pass by law on December 8. उसके बाद इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, US print first bank note with the women signature. This is very very important, ठीक है। तो यूएस ने पहली ऐसी बैंक नोट को प्रिंट किया है जहां पे वुमेन्स के सिग्नेचर हमको देखने को मिली है। Okay, the new currency note of one dollar and five dollar value carry the signature of secretary of treasury American finance minister, जिनका नाम है Janet Yellen and Lynn Malerba. Okay, Indonesia's parliamentary law, okay, parliament passed criminalising adultery दोस्तों। Indonesia parliament passed a long awaited and controversial revision of the penal code for criminalizing the extramarital affairs.
जी हाँ दोस्तों, शादी होने के बाद जो अफेयर्स रखते हैं उसको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स कहा जाता है। The new criminal code must be signed by the president according to the deputy minister law. Okay, and this include the article that makes sex outside marriage punishable by a year in jail and cohabitation by 6 months. Okay, this is also very very important. उसका बाद gobbling mode is a word of the year 2022 of the dictionary. Okay, Oxford Dictionary chosen gobbling mode as a word of the year 2022. It's a slang term, means a behavior which is unapologetical, self-indulgent, या फिर लेजी का होना, ग्रीडी का होना, ओके, या that is एक सोशल नॉर्म्स और एक्सपेक्टेशन दोस्तों। Okay, goblin mode. So Forbes the world's 100 most powerful women. Okay, 2022 की लिस्ट निकल आ रही थी, world 100 most powerful women has released on December 6 2022. European Commission President Ursula von der, जिनका रैंक टॉप में था दोस्तों। ओके, निर्मला सीतारामन जी का रैंक जो है 36 पे है। Okay, it's very honour. And other H C L Indian जो है H C L Tech Roshni Nadar 53 rank, SEBI के chairman Madhabi Puri 54, and steel authority के जो चेयरमैन है सोमा मंडल, इनका रैंक है 67। Gaslighting is a Merriam Webster word of the year 2022। वही अगर ऑक्सफोर्ड की बात करें तो गॉबलिंग मोड है, वेबस्टर जो मेरियम वेबस्टर है उनकी बात करें तो गैस लाइटिंग है दोस्तों। अमेरिका ओल्डेस्ट डिक्शनरी पब्लिशर है ये Merriam Webster, and gaslighting को इसका नाम चुना गया है because यहाँ पे एक ब्रिटिश प्ले राइट थे, इनका नाम है पैट्रिक, उन्होंने गैस लाइट लिखा था दोस्तों 1938 में, तो वहाँ से इसको लिया गया है। उसके बाद E I U's world wide cost of living 2022। जी हाँ, तो London based intelligence economist intelligence ने एक रिपोर्ट को रिलीज़ की है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत सारे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हम डिस्कस कर रहे हैं। उसका नाम है world wide cost of living 2022 report. Okay, so cost of living किस तरह से वर्ल्ड वाइड में उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। The report compares the prices of more than 200 goods and services in 172 countries. Moscow, Saint Petersburg witnessed the drastic increase in the rank. Okay. Next देखते हैं voting age of 18 change in New Zealand दोस्तों। जी हाँ, ओके, न्यूजीलैंड के सुप्रीम कोर्ट ने ये रूल पास किया है जो कंट्री रिसेंट वोटिंग एज है of 18 is a discretionary on November 30. New Zealand minimum voting age of 18 was inconsistent with country bill of rights mentioned in the court. Okay. उसके बाद Great Barrier Reef to be listed as World Heritage Site. Okay. So UN panel has recommended November 28, 2020 that Australia Great Barrier Reef should be listed as World Heritage Site in danger. The UN also informed that the world's biggest coral reef ecosystem, uh, was significantly impacted by the climate change and warming of the ocean. Okay.
Next, powerful earthquake on Java killed at least 162. Okay, so 162 people lost their lives and uh, 100 more were injured. जहाँ पे कैपिटल जकार्ता है दोस्तों इंडोनेशिया का, वहाँ पे, uh, लावा आया था। And earth, sorry, it's earthquake not lava. And earthquake of magnitude 5.6 struck Cianjur town in West Java at shallow dip of 100 kilometers. ठीक है। And world most power, popular leaders की बात करें, PM narendra modi remains the world most popular leader with an approval of 77%. This is important. Okay. This was revealed in the global leader approval ratings released by US based consulting firm Morning Consult दोस्तों. Okay. The Indian PM is followed by Mexican President Andrés Manuel Lopez. Okay. And Russian Parliament passed a law banning LGBT propaganda दोस्तों. This is also important. Okay. LGBT propaganda. The Russian Parliament approved a bill to prohibit LGBT propaganda. The bill widens the prohibition of LGBT propaganda and restricts the demonstration of LGBT behavior. Okay. तो रशियन पार्लियामेंट में एक लॉ को पास किया गया है जहाँ पे जो लेस्बियंस होते हैं, जो एलजीबीटी के कम्युनिटी के लोग होते हैं, उनके प्रोपागेंडा को बैन करने की बात की गई है। उसके बाद है Anwar Ibrahim sworn in as prime minister of Malaysia. Malaysia के अपोजिशन लीडर अनवर इब्राहिम साहब was sworn in as country's 10th prime minister on November 24. The new leader was appointed by the King Al Sultan Abdullah दोस्तों. Okay. With this, the political uncertainty that continued for several days after general election with a fracture, मतलब बहुत ही माइन्यूट मैंडेट से उन्होंने जीता है। उसके बाद New York became the first US state to restrict cryptocurrency mining. ठीक है, so New York is the first nation to sign a legislation to resist the spread of cryptocurrency mining. Australian Parliament approved the free trade agreement in India. This is also very very important. Okay, Australian Parliament approved a free trade agreement with India on November 22nd, 2022. और इंडिया और Australia economic cooperation trade agreement यहाँ पे रैटिफाई कर चुके हैं दोस्तों, right. And Cambridge Dictionary revealed the word of the year 2022 क्या है इसका जो वर्ड ऑफ the year है, it was inspired by the world game sensation, okay, Wordle, and the word was searched about 75,000 times in the first week of May 2022. So COP27 Summit 2022 held. So COP27 Summit 2020 held, uh, 22 held. The United Nations Climate Change Conference was held from November 6 to 18 in the Sharm el Sheikh दोस्तों. Okay, so it was the first climate summit held in Africa since 2016. Okay, एक मिनट, आई थिंक लैपटॉप की थोड़ी बैटरी कम हो रही है, मैं इसको चार्जिंग पे डाल देता हूँ। चलिए, so UNFCCC COP27 Climate Summit 2022 was attended by 197 countries और 45,000, uh, people and 120 leaders दोस्तों। ओके, और यहाँ पे 6 टू 18 नवंबर हुआ था। कहाँ पे हुआ था ये याद रख लीजिए, शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ था दोस्तों। और इनकी प्रेसिडेंसी थी वो Egyptian minister of foreign affairs Sameh Shoukry के पास थी दोस्तों। First global media congress held.
Okay, so the 3-day first World Media Congress opened in November 15, 2022 at Abu Dhabi. The conference cum exhibition congress is organized by ADNEC Group in partnership. Climate Change Performance Index 2023 released दोस्तों. Okay, the Climate Change Performance Index was published by New Climate Institute in the Climate Action Network on November 15, 2022. Okay, it was published in 2005 and aims to promote transparency in the international climate policy. उसका Bali G20 summit was held in November 15-16 in Bali, Indonesia. It was the 17th meeting of the G20 summit दोस्तों. Theme क्या थी? Recover together, recover stronger. Okay. The Prime Minister narendra modi along with G20 leaders visited and planted mangroves at Taman Hutan Raya Ngurah Rai Mangrove Forest. Okay. So world population reach 8 billion दोस्तों, ठीक है, याद रख लीजिए. So according to the world population prospect 2022, ठीक है, so the global population is projected to reach 8 billion on November 15, 2022 दोस्तों, ठीक है. The UN latest projection suggests that by 2030 the global population could grow by half a billion to reach by 8.5. Okay, याद रख लीजिए. Next है हमारे Nataša Pirc Musar elected Slovenia first female president. So Nataša Pirc Musar won the second round of Slovenia presidential election on November 14, 2022 and became the first female president of the country. She won 58.86% of votes in the runoff, while the opposition right-wing politician and former foreign minister Andrej Logar won 46.14 votes. ठीक है, चलिए next, UNESCO World Heritage glacier set to disappear by 2050. ओ ठीक है, सो अभी 25 सालों में जो है क्या होता है, जो वर्ल्ड हेरिटेज ग्लेशियर्स है वो डिसअपियर होने वाले हैं दोस्तों. Yellowstone and Kilimanjaro National Park will likely vanish by 2050. The warning followed a study of 18,000 glaciers at 50 World Heritage Sites. November 18 designated as the World Day for the Prevention of Child Sexual Abuse. United Nations General Assembly has adopted the resolution for child sexual exploitation, abuse and violence. The UNGA has declared the November 18 as a World Day of Prevention of Healing from Child Sexual Exploitation, Abuse and Violence. Okay. So UNEP Adaptation Gap Report 2022 released and too little, too slow climate adaptation failure है इसका जो रिपोर्ट का टाइटल है दोस्तों. UNEP ने रिलीज़ किया था एंड हर साल ये लोग पब्लिश करते हैं सिंस 2014 से. Perma crisis is a Collins dictionary word of the year 2022. Okay, this is very important. Okay, so Collins की जो डिक्शनरी है उन्होंने अपना वर्ड को चुना है, that is perma crisis is a word describing the feeling of living through a period of war, inflation and political instability.
और इसको पहली बार लिखा गया था इन नाइनटीन सेवेंटीज़ में इसको इस्तेमाल किया गया था। चलिए अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ गया है स्पोर्ट्स एंड गेम्स की बात करें, athletics Mumbai marathon 2023। Over 55,000 people participated in the iconic Tata Mumbai Marathon held in, uh, January 15, 2023. India's international runner Thonakal Gopi has finished the first in the Indian category of Tata Mumbai Marathon. और इथियोपिया के Haile Lemi and Anselm Haymanot won the elite foreign men's and women race in course record. उसके बाद बैडमिंटन की बात करें तो India Open shuttler Kunlavut Vitidsarn from Thailand won the India Open Badminton Championship. Okay. Earlier Korean sensation An Se-young won the women's single final, right? And Hylo Open 2022 जो कि एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है, जो कि हुआ था, अ, सार लंधाले इन सारब्रुकन जर्मनी में फ्रॉम नवंबर 1 टू 6। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेन सिंगल ने जीता है एंटोनी और वुमेन सिंगल में जीता है हैन यूई दोस्तों। इसका thirty fourth national under 13 tournament की बात करें, Telangana Nishant Bhukia and Odisha Tanvi Patri won in the boys and girls single respectively at 34th under 13 national badminton titles. Okay. उसके बाद क्रिकेट के आते हैं, सो ICC under 19 women's T twenty world cup 2023, अ, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट आप काट लेंगे, ओके, क्योंकि ये जो स्पोर्ट्स का सेक्शंस होता है ना, इसको बार-बार पढ़ने से याद होता है दोस्तों, कि एक बार मैं आपको बता दूंगा तो उतना याद नहीं रहेगा, तो आप एक बार इसको स्क्रीनशॉट काट लीजिएगा जो मैं यहाँ स्क्रॉल कर रहा हूँ, उसके बाद आप फिर उसको रिवाइज़ कीजिए, आपको सारी जानकारी यहाँ पे रिपीट करने से मिल जाएगी, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे भी लेके जाता हूँ। एंड, uh, इंडिया बांग्लादेश सीरीज़ हुआ था, ओके, और blind T twenty cricket world cup 2022, India defeated Bangladesh by 120 runs, right. उसके बाद विजय हजारे ट्रॉफी दोस्तों, जहाँ पे सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हरा दिया, okay. And India New Zealand ODI series हुआ था दोस्तों, जहाँ पे जो है New Zealand won the opening ODI at Eden Park. Okay, ये थोड़ी ओल्ड न्यूज़ भी है, उतनी इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ओके, लेटेस्ट आप पढ़ के जाइएगा। And ICC T twenty world cup की बात करें तो England men's cricket team won the second ICC T twenty men's cricket world by defeating Pakistan in the finals at Melbourne cricket stadium दोस्तों, ओके, इंपॉर्टेंट है। और Syed Mushtaq Ali trophy, Mumbai won the Syed Mushtaq Ali trophy, okay, defeating Himachal Pradesh. Hockey की बात करें तो F I H hockey men's world cup 2023 कहाँ पे हुआ था? भुवनेश्वर में हुआ था एंड रौकेला में हुआ था दोस्तों, ओके। और जर्मनी ने जीता था by defeating Belgium, okay. And this is Germany third man hockey world cup title दोस्तों। अर्लियर जर्मनी 2002 में भी जीता और 2006 में भी जीता था। यहाँ पे आप देख सकते हैं most award winners, top scorer Jeremy Hayward थे ऑस्ट्रेलिया के, बेस्ट प्लेयर निकलास वेलन थे जर्मनी के, बेस्ट यंग प्लेयर दिया गया था मुस्तफ़ा खसीम को साउथ अफ्रीका के, and best goalkeeper Vincent Vanasch, और फेयर प्ले अवार्ड दिया गया था बेल्जियम को दोस्तों, ठीक है।
उसके बाद देखते हैं वुमेन्स एफ I H nation cups की बात करें तो यहाँ पे Savita Punia beat Spain, the winning goal was scored by the Gurjeet Kaur of India दोस्तों, ठीक है। और इसके बाद टेनिस में है, टेनिस ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 हुआ था। The first tennis grand slam tournament of the year Australia Open 2023 कहाँ पे हुआ था? मेलबॉर्न में हुआ था दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेंस सिंगल में नोवाक जोकोविक, ओके, वुमेन्स सिंगल में आर्याना सबलेंका दोस्तों। So Tata Open Maharashtra was the professional men tennis tournament played in January 2 to 7 2023. Okay. So men's singles की बात करें टैलन ग्रिक्सपुर, मेंस डबल की बात करें सैंड्रो गिली, ठीक है। और एडिलेड इंटरनेशनल की बात करें held at Memorial Drive Tennis Centre from January 1 to 8 2023 और ace tennis player Novak Djokovic defeated America's Sebastian Korda. Okay, Davis Cup देख लीजिए, कनाडा ने अपना फर्स्ट डेविस कप टाइटल जीता है आफ्टर फेलिक्स उगर अलिसा में बीट ऑस्ट्रेलिया दोस्तों। एटीपी फाइनल्स की बात करें Novak Djokovic defeated Norway's Casper Ruud, okay, and in ATP finals ये भी याद रख लीजिएगा। उसका इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Billie Jean King Cup 2022, Switzerland won their first Billie Jean King Cup title on November 13 2022। Next gen ATP finals की बात करें तो American Brandon Nakashima won the next GN next generation ATP finals tennis trophy. Okay, उसके बाद पेरिस मास्टर 2022 आया। 19 year old Holger Rune won his maiden Masters 1000 title. Okay, इन्होंने किसको हराया? नोवाक जोकोविक को हराया दोस्तों। उसके बाद आईटीएफ मेंस टूर्नामेंट की बात करें, दिग्विजय प्रताप सिंह ने पहला अपना आईटीएफ टाइटल को जीता है दोस्तों। ओके, एंड नवंबर 6 में, and won his first ITF title at R K Khanna tennis stadium. Shooting की बात करें, Asia airgun championship 2022। So the fifteenth Asian airgun championship 2022 concluded at Daegu international shooting. Okay, और फुटबॉल की बात करें, स्पेनिश सुपर कप, बार्सिलोना ने रियल मैड्रिड को हरा दिया by three dash one. Okay, so cup title January 15 2023, ये कौन सा है? स्पेनिश सुपर कप है दोस्तों। फीफा वर्ल्ड कप की बात करें, Lionel Messi Argentina won the golden ball FIFA World Cup 2022 for his outstanding performance. Okay, Argentina won the final defeating the champion France four dash two. Okay, so penalty following 3-3 draw हो गया था and French player Kylian Mbappe won the golden boot. Okay, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा क्या इंपॉर्टेंट निकल कर आया है। He became the first player to score the hattrick in World Cup final since Geoff Hurst in 1966 final दोस्तों। ओके, तो कबड्डी के बारे में है, नाइन्थ प्रो कबड्डी लीग की बात करें, जयपुर के पिंक पैंथर्स ने won the ninth pro kabaddi league, किसके खिलाफ जीता है इन्होंने? पुनेरी पल्टान के खिलाफ जीता है दोस्तों। Okay, awards and honours, that is also very important. Padma awards 2023 की बात करें, the centre has announced the Padma awards on the eve of Republic Day on January 25, 2023. Of the total 106 Padma Awards announced, 6 are Padma Vibhushan, 9 are Padma Bhushan and 91 are Padma Shri Awards दोस्तों।
The list of awardees including 19 women and 2 person from the category of foreigners and 7 posthumously awarded. Gallantry Award की बात करें, President Draupadi Murmu approved 412 gallantry awards including 6 Kirti Chakras and 15 Shaurya Chakras दोस्तों। ओके, आईसीसी अवार्ड्स 2022 की बात करें, the International Cricket Council announce the winner of ICC awards 2022। Okay, so यहाँ पे एक अवार्ड कैटेगरी आप देख सकते हैं, चाहे तो आप इसकी फ़ोटो भी ले सकते हैं। सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी इस बार दी गई है दोस्तों फॉर बाबर आजम पाकिस्तान। रशाइल हैनॉय फ्लिंट ट्रॉफी नैट स्कीवर को दिया गया, इंग्लैंड के हैं। Men test cricketer of the year दिया गया है बेन स्टोक इंग्लैंड को। Men ODI cricketer of the year को दिया गया है बाबर आजम पाकिस्तान को। Women ODI cricketer of the year दिया गया है नैट स्कीवर इंग्लैंड को। Men's T twenty international cricketer of the year दिया गया है सूर्य कुमार यादव साहब को। और women's T twenty international cricketer of the award दिया गया है ताहिला मैग्राथ को दोस्तों। Men's emerging cricketer of the year Marco Jansen इनका नाम है और women's emerging cricketer of the year Renuka Singh ji है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की बात करें, President Draupadi Murmu has conferred upon Pradhanmantri Rashtriya Bal Puraskar at the ceremony in New Delhi. So 11 children have been selected for Pradhanmantri Rashtriya Bal Puraskar, जहाँ पे 4 जो है आर्ट एंड कल्चर के थे, एक ब्रेवरी के लिए दिया गया, दूसरा इनोवेशन के लिए, एक सोशल सर्विस के लिए और 3 जो है वो स्पोर्ट्स के लिए दिया गया दोस्तों, राइट। चलिए सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023, उड़ीसा के state disaster management authority and Lunglei fire station Mizoram selected in the institutional category of Subhash Chandra Bose दोस्तों। The award is announced every year on January 23, the birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. Okay. So Miss Universe 2022, the 71st okay, uh, Miss Universe pageant was held in the city of New Orleans in USA, state of Louisiana on January 15, 2023. America's R. Bonnie Gabriel won the Miss Universe 2022 title at the 71st Miss Universe pageant. Okay. So UN medal की बात करें, Indian peacekeeper serving in the United Nations mission in the South Sudan were awarded the prestigious UN medal on January 2023. ठीक है. At a special award ceremony in upper 1171 peacekeepers from India deployed with, uh, UN medal for their exemplary services. उसके बाद आता है गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स दोस्तों, जो कि हुआ था जनवरी 10 को, to recognize excellence in the film both American and international and American television. Okay, so this was the 80th edition of the annual event by Hollywood Foreign Press Association. One of the films in contention at Global Gold Awards was Telugu title RRR, जो कि राजामौली साहब ने डायरेक्ट किया था।
चलिए नेक्स्ट साहित्य अकादमी अवार्ड 2022 की बात करें, the central government has announced the Sahitya Akademi award for literature on December 22, 2022. Okay, writer M Rajendran from Tamil Nadu has received this award for for his novel Kala Pani. Okay, I think Kala Pani एक नेटफ्लिक्स में सीरीज भी आ रही है, right? So the awardee will be presented with a cash prize of 1 lakh and copper shield. और काला पानी जो एक नॉवल लिखी गई है वो एक्चुअली एक वॉर के पर बेसिस है जिसका नाम है कलयार कोविल दोस्तों। ओके, टोटल 17 बुक सेलेक्ट किए गए थे साहित्य अकादमी अवार्ड के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं national award for empowerment of person with disabilities. President Draupadi Murmu was the chief guest at ceremony to celebrate the International Day of Person with Disabilities. The event organized by Ministry of Social Justice and Empowerment. उसके बाद नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स की बात करें, President Draupadi Murmu given away the national sports award और नवंबर 30, 2022। यहाँ पे लिस्ट ऑफ विनर्स भी आप देख सकते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ओके, जो अचंता शरद कमल को दिया गया। Okay, Dhyanchand award for life time achievement की बात करें, ये अश्विनी अकुंजी एथलीट्स के हैं, धर्मवीर सिंह हॉकी के हैं, बी एस सुरेश कबड्डी के हैं और नीर बहादुर गुरुंग पैरा एथलीट्स के हैं दोस्तों। उसके बाद राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की बात करें, Transstadia enterprise private limited, Kalinga institute of industrial technology इनको दिया गया। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2022 गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को मिला है दोस्तों। So para sports person of the year की बात करें, Paralympic medalist Avani Lekhara received the para sports person of the year award at the TURF 2022। So fifty third I double F I award, okay, जो कि पानाजी में हुआ था, was organized by National Film Development Corporation and Entertainment Society of Goa. So award winner यहाँ पे देख सकते हैं, Satyajit Ray life time achievement award Carlos Saura, I double F I Indian film personality of the year Chiranjeevi, golden peacock for the best film, this is very very important award होता है वो शो का, ये मिला था तेंगोस योनोस इलेक्ट्रिकोस। Okay, silver peacock award for best director दिया गया था नादेर सेवियर को। Silver peacock for best actor male को मिला था Wahid Mobasseri. Silver peacock for best actor female को मिला था दानियल मैरिन नोवारो दोस्तों। Okay, और स्पेशल जूरी अवार्ड दिए गए थे लाव डियास को and best debut feature film of the director Aseema and special mention by jury Praveen Kandregula. Okay, उसके बाद यहाँ पे गांधी मंडेला अवार्ड भी मिला है। Fourteenth Dalai Lama was presented with Gandhi Mandela Award 2022 on November 19. The award was conferred at Thekchen Choling दोस्तों। Thirty first and thirty second Bihari पुरस्कार की बात करें, राइटर मधु कनकारिया और दूसरे जो हैं माधव हदा, दोनों को जो है बिहारी पुरस्कार अवार्ड मिला है। एंड इंटरनेशनल की बात करें, Miss World 2022 Sargam Kaushal has won the title of Miss World 2022, becoming the winner among the contestant from 63 countries. उसका बाद PETA's person of the year, Bollywood actor Sonakshi Sinha has been named PETA's India's 2022 Person of the Year. Okay, and Sonakshi action helped us save the lives of many animals killed for fashion.
तो इसलिए सोनाक्षी से, इससे पहले आलिया भट्ट को मिला था, अभी सोनाक्षी को मिला है दोस्तों, याद रख लीजिए। World athlete of the year award की बात करें, वो प्रेजेंट किया गया टू मैकलॉकलिन लेवरॉन के सिडनी के मैकलॉकलिन लेवरॉन जो कि वर्ल्ड, एक मिनट मैं इसको थोड़ा रोटेट कर लेता हूँ, चैंपियन अमेरिकन हर्डलर है दोस्तों, right. And Mondo Duplantis Swedish pole vaulter भी है। ठीक, इन्होंने world's women 400 metre hurdles का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। उसके बाद UNESCO award for cultural heritage conservation की बात करें, छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय एंड जो मुंबई का है, was conferred with the award of excellence of UNESCO, okay, and award given at UNESCO Asia Pacific for cultural heritage. उसके बाद आता है Indira Gandhi prize 2021। Pratham, an NGO functioning in the field of education, was awarded Indira Gandhi Prize 2021. The award was presented for peace, disarmament and development. ठीक है। The award is in recognition for Pranam's work in ensuring quality education for children in the country. उसका champions of the country award 2022 की बात करें, असम के wildlife biologist Purnima Devi Barman has been awarded the United Nation highest environmental honour Champions of the Earth for 2022. Okay. Barman has been given the honour for transformative action. उसके बाद देखते हैं यूएन हाईएस्ट एनवायरमेंटल अवार्ड किसे मिला, India's Purnima Devi, okay, Purnima Devi Barman was honoured with UN highest environmental award. और ये एक्चुअली असम वाइल्ड लाइफ के बायोलॉजिस्ट है दोस्तों, जो वहाँ की you know greenery को, वहाँ के एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर रहे थे, and the founder of the Hargila army. Okay, so JCB prize for literature, Khalid Javed, The Paradise of Food, won the JCB Prize for Literature on November 20, 2022. Khalid Javed, The Paradise of Food was translated by Baran Farooqi, याद रख लीजिए दोस्तों। ओके, तो जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर किसे मिला इस बार को? Khalid Javed, The Paradise of Food. Okay, and UNESCO Madanjeet Singh prize की बात करें, Franca Mahe Sulem Yong won the 2022 edition of UNESCO Madan, Madanjeet Singh Prize for the promotion of tolerance and non-violence. The UNESCO Madanjeet Singh Prize for the promotion of tolerance and non-violence is conferred by every two years by the UNESCO. Right. उसके बाद पर्सन इन न्यूज़ क्या क्या देख लेते हैं। अरुणा मिलर साहब has scripted history by becoming first Indian American politician to sworn as the Lieutenant Governor of Maryland दोस्तों। Aruna, 58, former delegate of to the Maryland House, made the history when the Democrat becomes the 10th Lieutenant Governor of the state. उसके बाद Nilamani Phukan, renowned Assamese poet and recipient of Jnanpith Award. Nilamani Phukan has passed away on January 19, 2023. 89 years के थे and is one of the most celebrated poets of Assam and been awarded the country highest literary award. Jacinda Ardern, ये पहले भी हम लोगों ने डिस्कस किया है दोस्तों, नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, उन्होंने किसको रिप्लेस किया है वो भी जान लीजिएगा कि किसको रिप्लेस किया। पहले जो, अ, प्राइम मिनिस्टर थे, राइट, उनका नाम था, अभी हम लोगों ने आपको पहले ही पढ़ाया था, राइट, उसमें उन्होंने बताया था कि किसको उन्होंने रिप्लेस किया है। ओके, चलिए नेक्स्ट इसको थोड़ा मैं रोटेट कर लेता हूँ।
Right. So Lucy Randon, old oldest person, Lucille Randon dies on January 17, okay, at the age of 118 दोस्तों, यहाँ देख लीजिए, in the year 2022. The old oldest person, Ken Tanaka of Japan, died. He was 119 years old. After Tanaka's death, 118 year old sister Lucy Randon became the oldest person in the world दोस्तों. ठीक है, उसका ग्यूएन स्वांग फुक, वियतनाम के president Nguyen Xuan Phuc has submitted his resignation on January 17, 2023. The ruling Communist Party found him responsible for corruption, scandal and wrongdoings, इसलिए उनको रिजाइन करना पड़ा। उसका जननी रामचंद्रन की बात करें, has emerged as youngest and first queer woman of color to take oath as a Oakland City Council member of California. Okay, queer. Okay, she took a ceremonial oath wearing a sari as the Oakland City Council, right, in the inauguration ceremony. उसका Sharad Yadav ji, the 75-year-old veteran politician, former union minister, RJD leader, Sharad Yadav passed away on January 12, 2023. Okay. He was probably the first politician in India to be elected as member of Lok Sabha from three states, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh and Bihar. Okay. उसके बाद कॉन्स्टेंटाइन टू की बात करें, जो कि former and the last king of Greece has died at the age of 82 दोस्तों, इन एथेंस में। Okay, Constantine two ascended the throne at the age of 23 in 1964. The dictatorship abolished the monarchy in 1973 while a referendum after democracy was restored, and in 1974 dash any hopes that Constantine had of ever reigning again. Manpreet Monica, Indian origin Sikh woman Manpreet Monica Singh became the first ever female Sikh judge on November 9, 2023. Okay. In her career expanding her over two decades, the newly appointed judge has been involved in numerous civil rights organizations. Okay. उसके बाद केशरीनाथ त्रिपाठी की बात करें, senior BJP leader of Bharatiya Janata Party, former West Bengal governor Kesharinath Tripathi passed away at 88 on January 7, 2023. He was a member of Uttar Pradesh Legislative Assembly 6 times. Okay. Kaikala Satyanarayana की बात करें, veteran Telugu actor, producer, director Kaikala Satyanarayana died on December 23rd Hyderabad में दोस्तों। And he also known as Navarasa Natana Sarvabhauma. He acted in around 750 movies and was known for Kurukshetra movie. Elon Musk की बात करें, has announced December 21, 2022 that he will resign as the CEO of Twitter, but that may take some time. Okay. So CEO resign करने वाले हैं, but not at it. और this comes after Musk ran a poll on platform along users whether he should be stepped down as a CEO of Twitter. Mohit Seth की बात करें, Major General Mohit Seth took over as a general officer commanding of the country insurgency force Kilo on December 20. The general officer was commissioned into 3 Madras Regiment दोस्तों. Okay. An alumnus of National Defense Academy, the general officer has attended the prestigious NDC at New Delhi.
उसके बाद बैरंग सिंह राठौड़ हैं और Bairam Singh Rathore the hero of the 1971 war has passed away in AIIMS. Okay, was admitted to the hospital after battling health issues. Unfortunately उनका देहांत हो गया दोस्तों। इनको सेना मेडल दिया गया था 1972 में फॉर his gallant action. उसके बाद मेघना अहलावत की बात करें, मेघना Ahlawat was elected in the first ever women president of the Table Tennis Federation of India. Former veteran Kamlesh Mehta was also elected as general secretary. Patel Nagendra Reddy was elected as a treasurer. उसके बाद के वी शाजी की बात करें, K V Shaji has become has been named chairman of National Bank for Agriculture on December 7, 2022. He formerly served as NABARD Deputy Managing Director. Okay, he worked in a Canara Bank for 26 years. So Ravish Kumar की बात करें, senior journalist and Ramon Magsaysay Award Ravish Kumar resigned from NDTV. Okay, so NDTV से रिजाइन कर दिए थे इन्होंने। सो ये एक्चुअली जो uh, जो चैनल के फाउंडर प्रमोटर थे प्रणय रॉय एंड राधिका, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया दोस्तों अपनी पोजीशन से। तो उसके बाद हमारे रवीश कुमार साहब ने भी रिज़ाइन कर दिया था। विक्रम किर्लोस्कर की बात करें, जी he passed away at the age of 64 on the November 30, 2022. He is India's automotive industry stalwart and Toyota Kirloskar Motor के वाइस चेयरपर्सन है। असीम मुनीर की बात करें, former Inter Service Intelligence chief and Lieutenant General Asim Munir has been appointed as new chief of Pakistan Army. Okay, and इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने अपॉइंट किया। Prashant Kumar has been elected as president of Advertising Agency Association of India दोस्तों फॉर फिस्कल 2022-23. एंड उसके बाद Ruturaj Gaikwad playing for Maharashtra become the first batsman in List A cricket to hit 7 sixes in an over in the quarter final of Vijay Hazare Trophy. Okay, Gaikwad made this record against Uttar Pradesh. And Abdel Fattah al-Sisi की बात करें तो Indian government has invited Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi on November 27 as a chief guest for the Republic Parade. He will be the first Egyptian leader to hosted by India for the Republic Day celebration. Okay. Deepa Malik, uh, Union Health Minister appoints uh, Deepa Malik as Nikshay Mitra Ambassador on November 24, 2022 in New Delhi. दोस्तों, Nikshay Mitra is an initiative under Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए। नेक्स्ट मंजू की बात करें, Lance Naik Manju became the first women sky diver of the Indian Army on November 16, 2022. Manju jump off the advanced light helicopter Dhruv chopper from the height of 10,000 feet. Okay. So Vivek Joshi, the Indian government has nominated Department of Financial Services Secretary Vivek Joshi on November 15, 2022 as a director on Reserve Bank of India's Central Board. Vivek Joshi will hold the position of director at the Central Bank दोस्तों, ठीक है। <coughs> उसके बाद ग्रेग बार्कले जी की बात करें, has been re-elected unopposed as the chairman of ICC on November 12, 2022. At an ICC board meeting in Melbourne, Barclay opponent Dr. Tavengwa Mukuhlani, the chairman of Zimbabwe Cricket, withdraw from the contest. Okay, चलिए।
नेक्स्ट देख लेते हैं Mauri Maura Healey. So Maura Healey become the history as the first openly lesbian US governor and first woman elected the governor of Massachusetts on November 9, 2022. Okay. So Haley was the first openly gay attorney general elected on country in 2014 and was previously civil rights lawyer थे दोस्तों. She led the first state challenge to Defense Marriage Act which banned same-sex marriage. Okay. Wes Moore की बात करें, Wes Moore has been elected as the first black governor of the US of the state of Maryland on November 8, 2022. Okay. So Wes Moore is a celebrity author and uh, former non-profit executive. He defeated the far-right Republican Dan Cox, okay, which was backed by the former हमारे जो प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड जे ट्रंप, उनका सपोर्ट था। बट एनी हो वेस मूरे जी ने अभी जीता है और he is the first black governor of the US state of Maryland दोस्तों। Mohammad Irfaan Ali, the government of India decided on November 5 at that President of Guyana, Dr. Mohammad Irfaan Ali will be the chief guest for the 17th Pravasi Bharatiya Divas दोस्तों। ओके, जो जनवरी 8 से जनवरी 10 में हो चुका है ऑलरेडी इंदौर में। एंड बेंजामिन नेतन्याहू की बात करें, former Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu has made a stunning comeback to power as his Likud party and its far right and religious allies emerge victorious दोस्तों। According to the final result, the coalition has won 64 of 120 parliament seats and country's fifth election हुए थे less than 4 years में। Ela Bhatt Gandhian Seva founder and women's empowerment activist है और इनका देहांत हो गया था 89 की उम्र में। Okay, she was globally recognized as women leader and was awarded Padma Bhushan दोस्तों। चलिए हुज हु देख लेते हैं। प्रेसिडेंट हमारे द्रौपदी मुर्मू जी हैं, वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ साहब और prime minister none other than none other than narendra modi ji. Okay, cabinet minister की बात करें, राजनाथ सिंह डिफेंस संभाल रहे हैं दोस्तों, Amit Shah home affairs cooperation संभाल रहे हैं, Nitin Jairam Gadkari road transport and highways, Nirmala Sitharaman finance and corporate affairs, Narendra Singh Tomar agriculture and farmers welfare, S Jaishankar external affairs minister, Arjun Munda tribal affairs दोस्तों, Smriti Zubin Irani women and child development minority affairs, Piyush Goyal साहब commerce industry consumer affairs food distribution textile, Dharmendra Pradhan साहब education skill development and entrepreneurship, Pralhad Joshi parliamentary affairs and coal and mines, Narayan Tatu Rane micro small and medium enterprise, Sarbananda Sonowal ports shipping and waterways दोस्तों, Virendra Kumar social justice and empowerment, Giriraj Singh rural development and Panchayati Raj, Jyotiraditya Scindia civil aviation steel, Pashupati Kumar Paras food processing industry, Kiren Rijiju जो है लॉ एंड जस्टिस संभाल रहे हैं। This is also very very important ministry होती है। ओके, चलिए उसके बाद देखेंगे गजेंद्र सिंह शेखावत जल शक्ति पोर्टफोलियो है इनके पास, अश्विनी वैष्णव रेलवेज कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी संभाल रहे हैं, Rajkumar Singh power new and renewable energy, हरदीप सिंह पुरी दोस्तों petroleum and natural gas, housing and urban affairs. Mansukh Mandaviya health and family welfare, ठीक है। महेंद्र नाथ पांडे हेवी इंडस्ट्री संभाल रहे हैं। Bhupendra Yadav environment forest and climate change. Purushottam Rupala fisheries animal husbandry dairy. Kishan Reddy दोस्तों कल्चर टूरिज्म है। अनुराग सिंह ठाकुर इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग हो गया है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट की बात करें तो यहाँ पे राव इंदरजीत सिंह की बात करें portfolio statistics and programme implementation. Jitendra Singh की बात करें साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, अर्थ साइंसेस, पीएमओ भी यही देख रहे हैं दोस्तों, और department of atomic energy, department of space भी यही संभाल रहे हैं। तो जितेंद्र सिंह को आपने बहुत देखा होगा न्यूज़ में, पार्लियामेंट में भी बहुत नज़र आते हैं, राइट। तो उसके बाद Shripad Yesso Naik ports shipping waterways हो गया। फग्गन सिंह कुलस्ते ये नए मिनिस्टर हैं जो कि स्टील और रूरल डेवलपमेंट संभाल रहे हैं। प्रहलाद सिंह पटेल, ये आपने नाम बहुत बार सुना होगा, जल शक्ति फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री संभाल रहे हैं। Ashwini Kumar Chaubey consumer affairs food and public distribution, okay, और एनवायरनमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट बात कर रहा हूँ मैं। Arjun Rampal Meghwal parliamentary culture affairs, V K Singh road transport highways aviation, Krishan Pal power heavy industries, Danve Rao Dadarao railway coal mines, Ramdas Athawale social justice and empowerment, Sadhvi Niranjan Jyoti consumer affairs, okay, public distribution, Sanjeev Kumar Balyan की बात करें फिशरीज एनिमल हस्बेंड्री संभाल रहे हैं, और नित्यानंद राय की बात करें तो ये होम अफेयर्स को संभाल रहे हैं दोस्तों। पंकज चौधरी फाइनेंस संभाल रहे हैं, Anupriya Singh Patel commerce and industry हो गया, SP Singh Baghel law and justice को संभाल रहे हैं, V Muraleedharan external affairs parliamentary affairs हो गया, Rajeev Chandrasekhar skill development and entrepreneurship, Shobha Karandlaje agriculture हो गया दोस्तों, और भानु प्रताप वर्मा ये क्या है, micro small and medium enterprises है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे minister Darshana Vikram Jardosh textile railways के हैं। मीनाक्षी लेखी जो कि एक्सटर्नल अफेयर्स कल्चर मिनिस्टर है दोस्तों। सोम प्रकाश जो कि commerce and industry, Renuka Singh Saruta tribal affairs हैं, okay. Rameshwar Teli labour employment and petroleum natural gas, Kailash Chaudhary agriculture and farmers welfare, Annapurna Devi education हो गया, Narayan Swami social justice and empowerment, Kaushal Kishore ये जो है हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स को संभाला, ये भी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है दोस्तों। उसके बाद अजय भट्ट की बात करें जो कि डिफेंस एंड टूरिज्म है, B L Verma development of north east region दोस्तों, ओके। अजय कुमार होम अफेयर्स संभाल रहे हैं, okay. And Dev Singh Chauhan communication हो गया दोस्तों। Bhagwant Khuba new and renewable energy and Kapil Moreshwar Patil जो है पंचायती राज, और श्री प्रतिमा भौमिक जो है social justice and empowerment, Subhash Sarkar education, Bhagwat Kishan Rao Karad finance and Rajkumar Ranjan Singh जो कि एक्सटर्नल अफेयर्स एजुकेशन है, भारती प्रवीण पवार जो है healthy health and family welfare, okay important है, and Vishweshwar Tudu tribal affairs हो गया दोस्तों, and Munjappa Mahendra Bhai women and child development, और जॉन बरला ये माइनॉरिटी अफेयर्स है कि याद ये भी इंपॉर्टेंट है जॉन बरला, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो मिनिस्टर्स हैं, नेक्स्ट अभी एल मुरुगन फिशरीज देख रहे हैं और Nishith Pramanik home affairs. So governors and chief ministers की बात करें, सो आंध्र प्रदेश के जो गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन है, chief minister Y S Jagan Mohan Reddy अभी भी है ये, अभी नेक्स्ट ईयर I think इनके भी इलेक्शंस होने वाले हैं। अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर है बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर है दोस्तों पेमा खांडू। अस्साम है, इनका गवर्नर है जगदीश मुखी और चीफ मिनिस्टर हेमंत बिश्वा शर्मा। बिहार की बात करें फागू चौहान इनके गवर्नर है और चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार है दोस्तों। छत्तीसगढ़ की बात करें अनुसुईया यूके जो कि गवर्नर है छत्तीसगढ़ के और वहाँ के चीफ मिनिस्टर है भूपेश बघेल। गोवा की बात करें पी एस श्रीधरन पिल्लई, ओके, और प्रमोद सावंत जो कि वहाँ के चीफ मिनिस्टर है। गुजरात के जो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है भूपेंद्र पटेल। हरियाणा के जो गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय दोस्तों, ये पहले तेलंगाना के हुआ करते थे, अभी इनको हरियाणा के बना दिया और वहाँ के जो सीएम है वो मनोहर लाल खट्टर है। झारखंड के जो रमेश बयास है और वहाँ के जो सीएम है हेमंत सोरेन। कर्नाटक की बात करें वहाँ के जो सीएम है तावरचंद गहलोत और सॉरी गवर्नर जो है तावरचंद गहलोत और यहाँ के जो सीएम है बसवराज एस बोम्मई, बेंगलुरु में ही रहते हैं। हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर है वो राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर और यहाँ के जो सीएम है सुखविंदर सिंह सुक्खू। ठीक। केरला की बात करें आरिफ मोहम्मद खान गवर्नर है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो सीएम है पी विजयन है। मध्य प्रदेश की बात करें मंगू भाई छगन भाई पटेल, ओके, और गवर्नर जो है शिवराज सिंह चौहान दोस्तों। महाराष्ट्र की बात करें वहाँ के जो गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और सीएम जो है एकनाथ शिंदे। सो मणिपुर की बात करें गवर्नर है ला गणेशन और सीएम है एन बायरन सिंह। मेघालय के जो गवर्नर है बी डी मिश्रा जो कि एडिशनल चार्ज दिया गया है इनको, ओके, एंड कॉनरेड सांगमा वहाँ के सीएम है। मिजोरम के हरी बाबू और वहाँ के जो सीएम है जोरांग तांगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं। सो उड़ीसा के जो गणेशी लाल है दोस्तों, सीएम कौन है? नवीन पटनायक है। एंड नागालैंड के जो गवर्नर है जगदीश मुखी और यहाँ के सीएम है नेफ्यू रॉय। एंड, uh, पंजाब के जो गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और सीएम है भगवंत सिंह मन। राजस्थान जो है कलराज मिश्रा, अशोक गहलोत है सीएम। सिक्किम की बात करें गंगा प्रसाद, सीएम जो है प्रेम सिंह तमांग। तमिलनाडु की बात करें आर एन रवि है और सीएम है एम के स्टालिन। त्रिपुरा की बात करें सत्यदेव नारायण आर्य मानिक साहा जो कि यहाँ के सीएम है। तेलंगाना जो कि तमिलसाई सौंदरराजन है दोस्तों गवर्नर और सीएम चंद्रशेखर राव। उत्तर प्रदेश की बात करें आनंदीबेन पटेल और सीएम है योगी आदित्यनाथ। उत्तराखंड की बात करें गुरमीत सिंह, पुष्पा सिंह धामी। वेस्ट बंगाल की बात करें सी वी आनंद बोस और ममता बनर्जी वहाँ के सीएम है। अभी यूनियन टेरिटरीज की बात करते हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है डी के जोशी साहब है और चंडीगढ़ के बनवारी लाल पुरोहित है दोस्तों। एंड दादर एंड नागर हवेली दमन एंड दीव के प्रफुल्ल पटेल है। दिल्ली के विनय कुमार सक्सेना और सीएम यहाँ पे अरविंद केजरीवाल हैं। जम्मू कश्मीर की बात करें तो मनोज सिन्हा है, लद्दाख के आर के माथुर, लक्षद्वीप प्रफुल्ल पटेल और पुडुचेरी के जो है तमिलसाई सौंदरराजन।
राइट। चलिए, और यहाँ के जो सीएम है वो एन रंगा स्वामी है दोस्तों। ओके, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Right, so chiefs of arm forces और इंटेलिजेंस एजेंसी, जी हाँ, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अभी कौन बने हैं दोस्तों? अनिल चौहान जी बने हुए हैं। ओके, एयरफोर्स के जो चीफ हैं वो वी आर चौधरी साहब है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नेम्स है दोस्तों, ये आपको डायरेक्ट एग्जाम में पूछ सकते हैं। आर्मी की बात करें मनोज पांडे साहब, नेवी की बात करें आर हरि कुमार दोस्तों, सीबीआई की बात करें सुबोध कुमार जायसवाल हो गया। Okay, integrated defence staff Balabhadra Radhakrishnan और आईबी के जो चीफ है उनका नाम है तपन कुमार डेका और रॉ के जो चीफ है उनका नाम है Samant Kumar Goyal. Okay, important national officials की बात करें chief justice of India D Y Chandrachud, chairperson NHRC की बात करें A K Mishra, chairperson university grant commission की बात करें एम जगदीश कुमार, चेयरमैन इसरो की बात करें तो एस सोमनाथ हो गए हैं, चेयरमैन एटॉमिक एनर्जी कमीशन की बात करें तो कमलेश व्यास हो गया है, चेयरपर्सन फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की बात करें तो एन के सिंह हो गया दोस्तों। ओके, चेयरपर्सन सीबीएफसी की बात करें तो प्रसून जोशी साहब हैं और चेयरपर्सन सीबीएसई की बात करें तो Nidhi Chhibber. Chief election commissioner जो है राजीव कुमार है और चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है यशवर्धन सिन्हा है दोस्तों। ओके, एंड अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है, आर वेंकटरमनी। सॉलिसिटर जनरल बने हैं तुषार मेहता, चेयरमैन upsc के बने हैं Manoj Soni, governor RBI Shaktikanta Das, president BCCI के रॉजर बिन्नी बने हैं, प्रेसिडेंट इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के कौन बने हैं, पीटी उषा बने हैं। ठीक है, उसके बाद हेड्स ऑफ नेशनलाइज्ड बैंक देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट बैंक्स हैं उसको डिस्कस करते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के डी के खारा है दोस्तों, दिनेश कुमार खारा। बैंक ऑफ बड़ौदा के संजीव चड्डा साहब है। ओके, बैंक ऑफ इंडिया के अतनु कुमार दास, केनरा बैंक के Lingam Venkata Prabhakar, bank of Maharashtra A S Rajeev, central bank of India Matam Venkata Rao, Indian bank Shantilal Jain, Indian overseas bank Ajay Kumar Srivastava, Punjab national bank जो है अतुल कुमार गोयल है और पंजाब सिंध बैंक स्वरूप कुमार साहा है दोस्तों, याद रख लीजिए। Okay, and union bank of India ये मनी मेघालय, यूको बैंक के सोमा शंकर प्रसाद, आईडीबीआई बैंक के राकेश शर्मा है। ठीक है, उसके बाद इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑफिशियल्स की बात करें तो सेक्रेटरी जनरल यूएनओ के एंटोनियो गुटेरेस हैं, प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के डेविड मलपास हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर आईएमएफ के कौन है दोस्तों, क्रिस्टलिना जॉर्जिया है दोस्तों। डायरेक्टर जनरल जो है गिलबर्ट होंगबो, प्रेसिडेंट जो है Csaba Korosi, director general WTO Ngozi Okonjo, director general UNESCO Audrey Azoulay, director general WHO Tedros Adhanom, secretary general UNCTAD Rebeca Grynspan and director general IAEA की कौन है दोस्तों, राफेल ग्रॉसी हैं।
Executive director UNICEF Catherine Russell है। सेक्रेटरी जनरल जो है इसाला वेराकून है। Okay, and secretary general Amnesty International के एग्नेस कलामार्ड है दोस्तों। Okay, president IOC Thomas Bach, president FIFA Gianni Infantino, chairman ICC Greg Barclay और सीईओ आईसीसी के कौन है? जियोफ अल्लाडाइस हैं। ठीक है, चलिए अभी फाइनली हम लोगों ने current affairs का पार्ट खत्म कर चुके हैं। ओके, तो आज नेक्स्ट हम जाएंगे इंडियन हिस्ट्री में जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ से जो इंडियन हिस्ट्री कवर किया जाएगा, जहाँ पे ancient India, okay, medieval India, modern history के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद जो है ज्योग्राफी, पॉलिटी, स्टैटिक पार्ट को हम ज़्यादातर कवर किया जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए पहले देख लेते हैं ancient India, pre historic Palaeolithic period देखते हैं पहले। So Homo sapien first appear towards the end of this space दोस्तों। ओके, ये आप सभी लोगों को पता है जो प्री हिस्टोरिक पीरियड है वो जो है तीन तरह की इसमें डिवाइड होके थी दोस्तों। एक पैलेोलिथिक हो गया, मीसोलिथिक हो गया और नियोलिथिक हो गया। ओके, तो पैलेोलिथिक में जो पीरियड था पहली बार होमोसेपियंस को देखने को मिला हमको यहाँ पे। Okay, so in this period man barely managed to gather his food and subsisted on hunting, distinguished by development of the first stone tool made up of quartzite. Okay, so Paleolithic period is divided into three phases. फिर ये तीन फेजेस पे डिवाइड हुए हैं। लोअर पैलेोलिथिक हो गया दोस्तों, मिडिल पैलेोलिथिक और अपर पैलेोलिथिक में डिवाइड किया गया है। Okay. उसके बाद आता है हमारा Mesolithic. Domestication of animals began and characteristic tools were called microliths. Okay, Bhimbetka in Madhya Pradesh is known for ancient caves depicting picture of birds, animals and humans. Okay, Neolithic की बात करें, Neolithic people knew about fire and wheel. An important site of this age is Burzahom, which means the place of birch. Okay. उसके बाद आता है Chalcolithic period, use of copper stone made tools दोस्तों। ठीक है, they practice agriculture, venerated mother goddess and worship the bull. Okay, चलिए इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें, is one of the earliest civilization in the world. According to the radio carbon dating, यहाँ पे इंडस वैली जो आईवीसी की जो एज निकाली गई है वो 2500 BC to 1750 BC यहाँ पे निकाला गया है। ठीक है, यहाँ पे अगर फेमस बात जो इंडस वैली सिविलाइजेशन की है दोस्तों वो सिस्टमाइज्ड टाउन प्लानिंग। जी हाँ दोस्तों, ओके, एक सिस्टमाइज्ड टाउन प्लानिंग थी। हड़प्पा, मोहनजोदारो आपने देखा होगा किस तरह से उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया है। फोर्टिफाइड सिटाडल हमको देखने को मिला, हाईली अर्बनाइज था ये, राइट। एंड ग्रेट बाथ जो मोहनजोदारो में हमको मिला है, ओके, और सिक्स ग्रेनरीज हमको मिले हैं दोस्तों in Harappa. The towns were divided into two parts, upper part और citadel, lower part. And Harappa were ruled by the class of merchant, okay, and Indus people sowed seed in November, reaped their harvest in April. They produced wheat, barley, rye, peas, sesame, rice and mustard. And Indus people were the first to produce cotton, which the Greeks term as Sindon. याद रख लीजिए। तो पहली बार जो कॉटन हमको ग्रो होने को देखने को मिला है वो कहाँ देखने को मिला है? वो इंडस पीपल में दोस्तों, याद रख लीजिए। ओके, इंडस पीपल वालों ने पहली बार कॉटन को ग्रो किया, वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके, और इसको क्या कहते थे ये लोग? इसको सिंडन कहते थे दोस्तों, सिंडन। ओके, एंड एनिमल्स नोन क्या क्या थे उस टाइम पे? एनिमल्स ऑक्सन थे, शीप थे, बफेलोस थे, गोस गोट्स थे, पिक्स थे, एलिफेंट्स थे, सारे यहाँ पे एनिमल्स हमको देखने को मिले हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे वेल निट एक्सटर्नल और इंटरनल ट्रेड देखने को मिला। एंड यहाँ पे बार्टर सिस्टम बहुत देखने को मिल रहा है दोस्तों। ओके, सो बार्टर सिस्टम मतलब जो ग्रेन एक्सचेंज में यहाँ पे गुड्स को खरीदे जाते थे। ओके, सो आप अगर इतने किलो ग्रेन देंगे तो आपको यहाँ पे you know सामान दिया जाएगा। सो बार्टर सिस्टम था। A very interesting feature of the civilization was that iron was not known to them. Okay, इतना हाईली अर्बनाइज था ये, बट फिर भी आयरन यहाँ लोगों को पता नहीं था दोस्तों। Okay, so Indus people used weights and measure in the multiple of 16. Okay, so Harappans looked on the earth as a fertility goddess and phallic योनि जो लिंगम होता है, ओके, और योनि होता है was prevalent. Unicorn was a most worship animal और मेनी ट्रीज, पीपल हो गया, बुल हो गया, okay, were worship, um, though no evidence of temple has been found. Dead bodies were placed in north south orientation दोस्तों, नॉर्थ साउथ ओरिएंटेशन, ठीक है, इस तरह के ओरिएंटेशन में इनको दफनाया जाता था। Seal of Pashupati depicts elephant, tiger, rhinoceros and buffalo, and two, uh, you know deers has been appeared at the feet of the Pashupati. The Indus people believed in ghost and evil forces evident by the use of amulets and protection against them. और फायर अल्टार्स भी बहुत सारे हमको देखने को मिले हैं। The greatest artistic creation of Harappan culture were the seals. Okay, Harappan script is a pictographic and the script was written from right to left in the first line and left to right in the second line. This is called boustrophedon दोस्तों. The occupation practice were spinning, weaving, boat making, goldsmith, seal making, etc. The possible cause of decline of the civilization may be invasion of Aryans, recurrent floods, social breakup of Harappas, etc. Boundaries north Mandu था दोस्तों, जम्मू कश्मीर। साउथ में क्या था? ओके, बाउंड्रीज यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ मैं। नॉर्थ में जो था वो मांडू था दोस्तों। ओके, साउथ में अगर बात करें तो यहाँ पे महाराष्ट्र तक ये फैला हुआ था, दैमाबाद। ओके, नेक्स्ट ईस्ट की बात करें तो यहाँ पे आलमगीरपुर तक फैला हुआ था दोस्तों, जो कि यूपी के नज़दीक आता है। ओके, एंड वेस्ट की बात करें तो सुक्ता जेंडर। ओके, एक जेंडर है जो सुक्ता जाला जा रहा है <laughs> पता नहीं, बहुत फनी नेम्स होते हैं इनके। राइट, सो इंडस वैली साइट्स की बात करें तो Harappa which is situated on river Ravi in Montgomery district of Punjab. It was excavated by Dayaram Sahni. Important है ये साइट्स आपको पूछेंगे और किसने एक्सकावेट किया है उसके बारे में आपको पूछा जाएगा। ओके, सो दयाराम साहनी, ठीक है, याद रख लीजिए। So 1921 20 the Indus Valley civilization, the name after it was Harappan civilization, stone dancing Natarajan cemetery have been found here. उसके बाद आता है Mohenjodaro, mound of dead, situated on River Indus, okay, and it was excavated by R D Banerjee in 1922, ठीक है। उसका चाहूदारो दोस्तों on river Indus discovered by N G Majumdar. कब डिस्कवर किया गया? 1931 में इसको डिस्कवर किया गया है। And only site without citadel, और यहाँ पे हमको ब्रॉन्ज फिगराइंस देखने को मिले हैं, ठीक है। इसके बाद लोथाल की बात करें गुजरात की, तो इसको डिस्कवर किया गया है बाय एस आर राव। ओके, किस कौन discover? S R Rao in 1954. Okay, a part of was divided into citadel and lower town and dockyard and evidence have been found here. उसके बाद कालीबंगन हो गया दोस्तों, डिस्कवर्ड बाय बीबी लाल 1961, ठीक है। Situated on Ghaggar river, okay, a ploughed field, wooden furrow, 7 fire altars यहाँ पर देखने को मिला है सब कुछ। उसका धोलावीरा की बात करें, it was found on the river Luni of Kutch district in Gujarat, discovered by Joshi दोस्तों, ठीक है। एंड सुरकातोड़ा की बात करें, discovered by J P Joshi in 1972, evidence of horse found, oval grave and seemingly port city. Banawali की बात करें on river Saraswati, discovered by R S Bisht. Okay, Rakhigarhi की बात करें तो लार्जेस्ट इंडस वैली साइट है दोस्तों, लार्जेस्ट इंडस वैली साइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, और आता है हमारा वैदिक पीरियड दोस्तों। ऋग्वेदा की बात करें तो Vedic civilization started with the migration of Aryan people in the north western part. तो हमारा इंडिया का अगर मैप डालेंगे आप, ओके, तो यहाँ पे जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, नॉर्थ और वेस्टर्न पार्ट, यहाँ पे हमको ज़्यादातर वैदिक पीपल देखने को मिले हैं दोस्तों। The Aryans were semi-nomadic pastoral people originally believed to have lived somewhere in steppes, stretching from southern Russia to Central Asia. The whole region in which the Aryans were first settled in India was called the land of seven rivers दोस्तों, और Sapta Sindhava. The Dasarajan War, the battle of 10 kings against Sudas on the bank of river Parushni, Sudas emerged as victorious. Okay. Political organization की बात करें, it was mainly a tribal system of government in which the military element was very strong. Okay. Tribe was known as Jana and king was known as Rajan दोस्तों. Okay. So although king post was hereditary, we, are, we also have some traces of election by the tribal assembly, जिसे हम क्या कहते हैं, समितिस कहते हैं दोस्तों, याद रखिए। सो ट्राइब को क्या कहा जाता था? ट्राइब को जाना कहा जाता था और उनके किंग का नाम था राजन दोस्तों। जैसा आज के ज़माने में राजा कहते हैं, मतलब जो उसके बाद उसी से लिया होगा वर्ड। और वहाँ पे इलेक्शंस भी हुआ करते थे। Other tribal assemblies that were mentioned in Rigveda were Sabha, Vidhata and Gana दोस्तों। ओके, और विलेजेस को कौन हेड किया करते थे? विलेजेस को जैसे कि अभी पंचायत लोग जो होते हैं, पंचायत सेक्रेटरी वैसा होता है ना, तो वहाँ पे ग्रामीण होता है। In day to day administration the king was assisted by Purohita, जैसे कि उनके सेनापति हो गया, लाइक that, okay, and सेनानी और ग्रामानी दोस्तों। सोसाइटी की बात करें तो सोसाइटी भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। So people were loyal Uh, to the tribe called Jana, mentioned 275 times in Rigveda. Okay, and religion की बात करें, worship nature. Indra, also called Purandara, break, breaker of the forts, was the most important, okay, divinity. Soma was considered to be the god of plants, and people worship the divinities mainly for praja, जो कि children's, पशु जो कि cattle, okay, food. No temple or idol worship was noted दोस्तों, ठीक है। सो इकोनॉमी की बात करें, no regular revenue system, kingdom maintain by voluntary tribute called Bali. Aryan main occupation was mainly pastoral, agriculture was secondary occupation. Cow was a standard unit of exchange and staple crop क्या था दोस्तों, यवा था, जिसे हम बार्ली कहते हैं आज के ज़माने में। ऋग्वैदिक टर्म्स की बात करें, Dasyus original inhabitant of India, Ayas copper and bronze, okay, Vajrapati officer enjoying the authority, Gramini head of the village, Gavishti जो कि fighting horse search for cows and war for cows. Okay, so Rigvedic rivers की बात करें, इंपॉर्टेंट याद रख लीजिए, इंडस को सिंधु कहा जाता था, खुर्रम को क्रुमु कहा जाता था, झेलम को वितस्ता, चिनाब को असिकिनी, रवि को परुषिनी, बियास को विपास, सतलज को सुतुद्री, गोमती को गोमल, सरस्वती को सरस्वती कहते थे, बस यहाँ पे, अ, डब्ल्यू के जगह वी इस्तेमाल किया, घग्गर को दृषादवती कहा जाता था। उसके बाद आता है हमारा लेटर वैदिक पीरियड दोस्तों, जी हाँ। So in this period Aryans expanded from the Punjab over the whole of the western Uttar Pradesh, covered by Ganga Yamuna Doab. Political organisation की बात करें, Samrat became more powerful and tribal authority tended to become territorial. King's position strengthened by ritual like Ashwamedha, Vajapeya, Yagnas. Okay. Society की बात करें, was clearly divided into four varnas दोस्तों। एक ब्राह्मणा हो गया, क्षत्रिय हो गया, वैश्य हो गया एंड शूद्रा हो गया दोस्तों। Okay. The institution of Gotra, descent from common ancestor, appeared for the first time. Okay. चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं economy. Beginning of the town and settle life, agriculture was the main livelihood, और वीट एंड राइस जिसे कहा जाता था व्रीही, ओके, वो बहुत देखने को मिला। एंड न्यू ऑक्यूपेशन हमको देखने को मिली। देखिए जब इंडस वैली सिविलाइजेशन था तो यहाँ पे आयरन कंप्लीटली एब्सेंट था दोस्तों, ओके, कंप्लीटली एब्सेंट था, लोगों को आयरन पता ही नहीं था। बट जब वैदिक पीरियड आया यहाँ पे हमको आयरन स्मिथ देखने को मिले, कॉपर स्मिथ देखने को मिले, ज्वेल वर्क देखने को मिला दोस्तों, और जो वुमेन्स थे वो वीविंग कर रहे थे, ठीक है। रिलीजन की बात करें, Prajapati become the supreme god followed by Rudra जो कि एनिमल गॉड है, और लॉर्ड विष्णु जो कि प्रोटेक्टर ऑफ the people माना जाते थे। और idolatry began in this period. And Pushana who looked after the cattles, उनको क्या कहते थे, गॉड ऑफ शूद्रास कहते थे दोस्तों, यहाँ देख लीजिए गॉड ऑफ शूद्रास, ठीक है। Sacrifices rather than prayers become more important. Okay. And Vedic literature की बात करें तो ऑब्वियसली आप सभी लोग जानते हैं ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, यहाँ पे सब निकल कर आते हैं। तो ऋग्वेदा जो कि oldest Indo European language text है, जहाँ पे it is a collection of hymns दोस्तों, okay, it is a collection of hymns, okay, जो कि 1028 हिम्स है यहाँ पे, ओके।
टोटल इसको जो है कितने डिवाइड किया गया है, टेन मंडल्स में डिवाइड किया गया है। ओके, एंड टेंथ मंडल के पास क्या है, पुरुषक्ता हिम है, that explain about the four varnas. Okay, third mandal contain about the Gayatri Mantra दोस्तों। सामावेदा आता है, that is collection of melodies, contain Dhrupad raga, it is a book of chants. Yajurveda की बात करें, contain hymn and ritual sacrifices. Atharva Veda की बात करें, charms and spells to ward off evils and disease. और ब्राह्मणास आते हैं दोस्तों, they explain the hymns of Vedas, contain the ritualistic formulae and explain about the social and religious meaning of the rituals. Okay, so Brahmanas में क्या होता है, ये जो ब्राह्मणास होते हैं ना, यहाँ पे रिचुअल्स को क्लियरली एक्सप्लेन किया गया है दोस्तों। जी हाँ, ओके। सो ऋग्वेदा में कौशितिका, यजुर्वेदा में तात्रिया, सामवेदा में पंचविश और अथर्ववेदा में गोपथा के बारे में यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। उसके बाद अरियंकास आते हैं। The word Ariyana, Aranya means the forest. This text were called Aranyakas because they were written mainly for hermits and student living in the jungle. ठीक है, सो उसके बाद Upanishad, the philosophical text emphasizing value, right beliefs, knowledge. Okay, and one not eight Upanishad है दोस्तों in number. And Brihadaranyaka is a oldest Upanishad और इसको वेदांता भी कहते हैं। स्मृतिज की बात करें, explain rules regulation in Vedic and this are Manusmriti, Narada Smriti, Yajnavalkya Smriti and Parashara Smriti दोस्तों। वेदांगास की बात करें, this are the limbs of Vedas and the six number. शिक्षा हो गया, कल्पा हो गया, व्याकरण हो गया, निकृता हो गया, चंदा हो गया और ज्योतिष हो गया। उसके बाद Puranas deal with the world creations दोस्तों। ओके, ये पुरानास जो है ये वर्ल्ड क्रिएशन से डील करते हैं, जहाँ पे आपको गॉड्स, ऋषिज के बारे में, okay, royal dynasties and there are total eighteen famous Puranas है। ओके, मत्स्य पुराना जो कि याद रख लीजिए, मत्स्य पुराना बहुत बार upsc में भी पूछा गया है। So Matsya Purana is a oldest Puranic text. उसका दर्शना की बात करें, there are six schools of Indian philosophy called Shada Darshana, जिसमें न्याय दर्शना जो कि गौतम, ओके, वैशेषिका दर्शना कणाद ऋषि, सांख्य दर्शना कपिला, योगा दर्शना पतंजलि, पूर्व मीमांसा जैमिनी और उत्तरा मीमांसा बद्रयानी में ये है। ठीक है, एंड उपवेदास की बात करें आपको, धनुर्वेदा दोस्तों जो कि आर्ट ऑफ वॉरफेयर से डील करते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे गंधर्व वेदा आर्ट एंड म्यूजिक है दोस्तों। उपवेदा जो सामवेदा, शिल्पवेदा आर्किटेक्चर है जो अथर्ववेदा के अंडर आता है। आयुर्वेदा जो कि मेडिसिन है जो कि ऋग्वेदा के अंडर आता है दोस्तों। एपिक्स की बात करें, Mahabharata by Vyasa, okay, also called Samhita and Shata Shathashri Samhita, okay, जहाँ पे वन लाख वर्ड्स लिखा है। और the older Ramayana written by Valmiki, it has twenty nine thousand verses दोस्तों। उसके बाद आता है महाजनपदास।
चलिए नेक्स्ट आते हैं हमारे महाजनपदास, ओके, जो कि location Gandhara between Kabul and Rawalpindi है, टक्सीला इसका कैपिटल है दोस्तों। ओके, अंगा और भागलपुर की बात करें <clears throat> जो लोकेशन यहाँ पे, और चंपा इनका कैपिटल रहा है। और मगधा जो वेरी फेमस महाजनपदा है दोस्तों, बाकी के सारे सारे इसके अंडर आ जाते हैं। पटना गया डिस्ट्रिक्ट बिहार में था और इनका जो कैपिटल राजगृह था दोस्तों, पाटलिपुत्रा उदयन ने बदलाया, फिर वैशाली हुआ शिशुनागा के टाइम पे, और अशोका के टाइम पे फिर पाटलिपुत्रा इसको कैपिटल रखा गया है। काशी की बात करें जो Varanasi district UP, Varanasi is capital. Vajji की बात करें वैशाली डिस्ट्रिक्ट जो कि वैशाली है दोस्तों। Malla south of Vaishali district UP, that is Kushinagar and Pawa है। एंड चेडी की बात करें river Ken and Bundelkhand area की बात करें सोतीवती नगर है सुक्तिमती। वत्सा की बात करें river Yamuna, Allahabad and Mirzapur district in UP, Kaushambi हो गया। कोसाला की बात करें श्रावस्ती एंड अयोध्या दोस्तों। ओके, कुरु जो कि गंगा यमुना दुआब है दिल्ली मेरठ रीजन में, हस्तिनापुर एंड इंद्रप्रस्था। पंचाला की बात करें गंगा यमुना दुआब, ओके, जहाँ पे अहिच्छत्रा एंड कमिपिलिया है। मत्स्या की बात करें जयपुर भरतपुर जो कि विराटनगर एंड बैरात। और सुरसेना की बात करें मथुरा आ गया। अस्माका जो एरिया है रिवर गोदावरी के पास पड़ता है, इनका कैपिटल था पटना एंड पटाली। अवंती की बात करें ये भी वेरी फेमस है, मालवा के एरिया में था ये, और इनका जो कैपिटल था उज्जैन था दोस्तों, और महिष्मती था सदर कैपिटल। कंबोजा की बात करें Hazara district of Pakistan and Rajapur और हटाका है, ठीक है। उसका जैनिज्म एंड बुद्धिज्म की बात करें तो came into existence around 600 BC. The main cause being the reaction against the domination of Brahmanas and spread of agriculture economy in the north east दोस्तों। उस टाइम पे क्या होता था, जो ब्राह्मण्स लोग होते थे ना, तो उनको जो है बहुत ही ज़्यादा यू नो इम्पोर्टेंस दिया जा रहा था दोस्तों। इनके लिए लैंड्स दे दिए जा रहे थे और इन्होंने जो है कास्ट सिस्टम बना रखा था यहाँ पे, और जो लोअर कास्ट होते हैं उनके खिलाफ जो है बहुत ही अत्याचार कर रहे थे लोग। तो राजास भी जो है क्या करते थे, इनको बुला कर एक हायर कास्ट की तरह दान में जो है डोनेशंस में लैंड्स दिए जा रहे थे, ज्वेल्स दिए जा रहे थे। बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था वहाँ पे। एंड इसीलिए जैनिज्म को फाउंड किया हमारे ऋषभ देवा ने। एम्बलम इनका बुल है। Born in Ayodhya, there were 24 Tirthankaras, okay, 23rd being Parshvanathas and 24th being Vardhamana Mahavira. Mahavira was born in 540 BC in Kundagram near Vaishali. Father Siddhartha of Janatrik Kshatriya clan. Mother जो है Trishala, sister of Licchavi, chief Chataka, married to Yashoda. Okay, and uh, had a daughter Priyadarshini, whose husband Jamali became the first disciple. Okay, Mahavira became an ascetic at age of 30, attained Kaivalya outside the town of Jimbikrama at the age of 42 and died at the age of 72 in 468 BC. Okay, in Pavapuri. Five doctrines of Jainism की बात करें, do not commit violence, do not steal, do not acquire property, do not speak lie, and observe continence दोस्तों। Okay, three ratnas of Jainism की बात करें are right knowledge, right faith and right conduct. Jainism says salvation is possible only by abandoning all possessions, a long course of fasting, self-mortification, study and meditation.
Jainism recognise existence of God, okay, जिसे हम क्या कहते हैं, but lower than Jina. It did not condemn varna system unlike Buddhism. Jainism could not dealing clearly from Brahmanical religion, hence failed to attract masses. Admitted both men and women and Jain monastic establishment called Basadis. Jainism was patronized by Kharavela, the king of Kalinga, और चंद्रगुप्ता मौर्य जो कि एक, अ, भद्रबाहु के डिसाइपल भी थे। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे कर्नाटक रीजन में, अ, इनकी यहाँ पे आके इनका देहांत होगा था दोस्तों। ओके, कर्नाटक रीजन में बहुत ही बड़ा यहाँ पे इनका, अ, मूर्ति बनी हुई है। और Jainism was divided into two sects during the reign of Chandragupta Maurya, म, जो कि, अ, श्वेतांबरास और दिगंबरास इनको कहा जाता है। ओके, दिगंबरास जो लोग होते हैं वो नेकेड होते हैं दोस्तों अंडर भद्रबाहु, और श्वेतांबरास जो है वाइट ड्रेस पहना होते हैं। Okay, Jaina text were written in Prakrit language, this is very very important. Okay, so जो जैना का जो टेक्स्ट है ना, ये किसमें लिखा हुआ है? ये प्राकृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है दोस्तों। ये डायरेक्ट upsc exam में पूछा गया था आपको, प्राकृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट काउंसिल्स की बात करें। फर्स्ट काउंसिल हुई थी Pataliputra under Sthulabhadra, Jaina canons compiled. Second council हुई थी वल्लभी में दोस्तों अंडर शमा एंड शमा श्रमना हुआ था, ट्वेल्व अंगास एंड ट्वेल्व उपांगास वर कंपाइल्ड इन अर्धा मगधी लैंग्वेज। ओके, उसके बाद आता है Buddhism, founded by Gautam Buddha, also known as Siddhartha और सख्या मुनि और ताथागाटा दोस्तों, which was born in 563 BC in Lumbini in Nepal in Sakya Kshatriya clan. His father Shuddhodana was a Shakya ruler and his mother Mahamaya. याद रख लीजिए गौतम बुद्धा जी के पिताजी का नाम ये भी पूछते हैं दोस्तों एग्जाम में, और उनका नाम था शुद्धोधना। ओके, शुद्धोधना जो कि शक्या क्लैन के थे, कि यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। और दूसरा उनकी जो मदर थी उनका नाम था महामाया दोस्तों। ओके, महामाया जो कि कोसाल डायनेस्टी के थे। Died early, brought up by step mother Gautam Gautami दोस्तों। Married to Yashodhara and had a son Rahul. Three ratnas in Buddhism stand for three pillars, Buddha its founder, Dhamma उनके टीचिंग के लिए रिलेटेड है, और सांगा जहाँ पे बुद्धिस्ट मॉन्क और नन्स के लिए ऑर्डर्स लिखे हुए हैं। Buddhism was divided into two main sects, namely Hinayana and Mahayana. Okay. Phases of Buddha's life की बात करें, बर्थ जो है लोटस एंड बुल, महाभिषकरणम हॉर्स हो गया, निर्वाणा बोधि ट्री हो गया दोस्तों, धर्मचक्र परिवर्तन व्हील हो गया, महापरिवाना जो है स्तूपा हो गया था दोस्तों, स्तूपा। ओके, और द धम्मा की बात करें, the fourth great truths, the world is full of sorrow and misery, the cause of all pain and misery is desire. ठीक है, और उसके बाद जो है यहाँ पे अगर आप देखेंगे <clears throat> पेन और दूसरा यहाँ पे है pain misery are can be ended by killing controlling desires, desires can be controlled by following eight fold path. <coughs> Eight fold path बहुत ही एक्चुअली ये, you know हर चीज़ को हर लोगों को फॉलो करना चाहिए दोस्तों। It's not a, you know खाली सिर्फ बुद्धिस्ट लोग फॉलो करें या हिंदू या मुस्लिम या इस्लाम के, नो, ये एक ह्यूमैनिटी को लाइन पे लाने की बात की गई है दोस्तों। एट फोल्ड पाथ हर के लिए, के लिए हर रिलीजन के लिए अप्लाई होते हैं, जैसे कि राइट अंडरस्टैंडिंग, सही सोच का रखना, सही एक्शन लेना, ओके, राइट लाइवलीहुड होना, right efforts, right speech, right mindfulness और राइट कॉन्सेंट्रेशन। देखिए यहाँ पे कहीं पे भी आपको लिखा हुआ है कि कोई रिलीजन के बारे में, कोई you know, uh, God's के बारे में नहीं, ये एट फोल्ड पाथ जो है हर कोई के लिए अप्लाई होता है। उसके बाद मध्य मार्गा की बात करें, middle path, man should have avoid both extreme, that is life comforts and luxuries. Okay, उसको एक सिंपल लाइफ जीनी चाहिए, मतलब ऐसा ही नहीं कि पूरी, अ, लग्जरी की लाइफ हो और ऐसा ही नहीं कि पूरे गरीबी की लाइफ हो, मिडिल पाथ चुनना चाहिए। बुद्धिस्ट लिटरेचर की बात करें, in Pali language commonly refer to three Pitakas, three fold basket. Vinaya Pitaka, rule of discipline in Buddhist monasteries. Sutta Pitaka जो कि कलेक्शन ऑफ बुद्धा सरमन्स हो गया, टीचिंग हो गया। Abhidhamma Pitaka, explanation of philosophical principle, okay, Mahavamsa, Dipavamsa हो गया दोस्तों। Causes of decline of Buddhism हो गया, use of Sanskrit the language, intellectual revival of Hinduism. Buddhist council यहाँ पे हुआ था, first Buddhist council 483 BC, second Buddhist council 383 BC, third Buddhist council हुई थी 250 बीसी में और फोर्थ हुई थी दोस्तों 72 एडी में। प्लेस कहाँ है? राजागृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंदला, कुंदलवना। ओके, चेयरमैन इसके थे महाकश्यप्या दोस्तों, सभा करनी, मोगलीपुट्टा तीसा, वासुमित्रा, अश्वघोष और पैटर्न अजातशत्रु, काला अशोका, अशोका और कनिष्का। चलिए अभी फाइनली हम एंटर हो रहे हैं डायनेस्टी ऑफ एशियंट इंडिया में, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, सो हरियांका डायनेस्टी की बात करें, Bimbisara was a founder who expanded the Magadha kingdom by annexing Anga and entering into the matrimonial alliances दोस्तों, okay, with Kosala and Vaishali. Bimbisara जो है बहुत ही चालाक एक्चुअली रूलर थे दोस्तों। ये जहाँ पे लड़ाई होती थी वहाँ पे लड़ाई जीत के आराम से जो है जीत, अ, हासिल कर लेते थे, और जहाँ पे उनको लगे कि ऑपोजिट टीम जो है बहुत ही स्ट्रांग है तो उनके जो है मैट्रिमोनियल अलायंसेस लगा देते थे दोस्तों, राइट, ताकि वो उनको मिल जाए। अजातशत्रु जो है बहुत ही अग्रेसिव किंग थे। He came to power by killing his father, he annexed Vaishali and Koshali and Licchavi kingdom. Udayin ने न्यू कैपिटल को फाउंड किया था जिसका नाम है पाटलिपुत्रा। उसके बाद शिशुनागा डायनेस्टी आती है जो कि फाउंडेड बाय शिशुनागा, काला अशोका और Kakaverin of this dynasty convened the second Buddhist council. Their greatest achievement was the destruction of Avanti. उसके बाद नंदा डायनेस्टी आती है, consider non Kshatriyan dynasty founded by Mahapadmananda. Alexander जो है इन्हीं के टाइम पे अटैक किया था दोस्तों, जब साइप्रस या साइरस थे जो first foreign invader of India.
Alexander the king of Macedonia invaded India in 326 BC, fought with the battle of Hydaspes Jhelum, जो कि पोरस थे दोस्तों of a Paurava dynasty. Mauryan dynasty की बात करें, important ruler of Mauryan dynasty are Chandragupta Maurya, जो कि 321 टू 298 बीसी है, ठीक है। The first ruler who overthrew the Nanda dynasty with the help of Chanakya. और इनको जो है सैंड्रोकोटस भी कहा जाता था बाय ग्रीक स्कॉलर्स। और Chandragupta defeated Seleucus Nicator, the general of Alexander, okay, who has later sent Megasthenes. His mother was a Mura, जो कि शूद्रा वुमेन थे नंदा के कोर्ट में। और Mudra Khasa was written by the Vishakha Datta. This is very important, याद रख लीजिए। ये मुद्रा रक्षा इन्होंने एक लिखा है दोस्तों विशाखा दत्ता जी ने, and describe about mechanism of Chanakya against Chandragupta enemy. Okay, he adopted Jainism and went to Shravana Belagola and with Bhadra Bahu. उसके बाद आता है बिंदुसारा दोस्तों, 298 to 273 BC. He was called Amitra Ghat, okay, by Greek writers and Greek ambassador Demakos visited his court, said to conquer the land between two seas. Bindusara appointed his eldest son Sumana is Takshashila and Ashoka at Ujjain. उसके बाद अशोका की बात करें 293 to 273 BC. For the first 8 years Ashoka ruled like a cruel king and maintained discipline दोस्तों। He was called Devanampriya, dear to gods in the name of his inscription. चलिए, the name Ashoka occurs only in the copies of minor rock edict 1. Okay, their languages were used for Ashokan inscription, that is Prakrit, Greek and Aramaic. Most of the Ashokan edicts were written in किसमें, ये याद रख लीजिए। सो, इनको जो लैंग्वेजेस है वो कौन से इस्तेमाल किए गए थे, एक प्राकृत था दोस्तों, ठीक है, दूसरा था ग्रीक और तीसरा था अरामिक, ठीक है। बट ये जो मोस्ट ऑफ the जो स्क्रिप्ट थे, ये जो, अ, अशोकन एडिक्ट्स थे, ये जो एडिक्ट्स लिखे गए थे ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, याद रख लीजिए, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा गया था। और पहली बार इसको डिसाइफर किया गया था बाय जेम्स प्रिंसेप, इनका नाम था। तो क्या था इनका नाम? जेम्स प्रिंसेप था, जो कि 1837 एडी में इसको डिसाइफर किया। And Ashoka was the first king to maintain direct contact with the people through inscription दोस्तों। उससे पहले आपने देखा होगा बिंदुसारा, अजातशत्रु, ये लोग ने डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं किया है। And Kalinga war mentioned in thirteenth major rock edict which converted Ashoka to Buddhism under Upagupta. Sanchi Stupa was built by Ashoka. The last Mauryan king Brihadratha was killed by Pushyamitra Sunga दोस्तों। जो लास्ट मौर्यन किंग थे, जिनका नाम था बृहद्रथा, ओके, तो ये इनको मारा गया पुष्यमित्रा, ओके, संगा ने मार के। वहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं सुंगा डायनेस्टी को उन्होंने एस्टेब्लिश किया था दोस्तों। The punch mark coins carrying the symbol of peacock and the hill and the crescent frame the imperial currency of Mauryas. The Mauryan artisan started the practice of carving caves of monks to live in Barabar caves near Gaya. Or ring wells for domestic use of water appear first under the Mauryas. Sri Lanka is called Tamrapani in the Ashokan inscription दोस्तों।
उसके बाद आता है Shunga dynasty. Shunga dynasty was establish by Pushyamitra Shunga, जैसे मैंने कहा भद्रा बृहद्रथा को मार के इस डायनेस्टी को एस्टैब्लिश किया गया है। They were basically Brahmins. This period saw the revival of Bhagavatism दोस्तों। Okay, Patanjali wrote Mahabhashya at this time. In arts, Bharhut Stupa is the most famous monument of Shunga period. Kanva dynasty आई है उसके बाद in 73 BC Devabhuti, the last ruler of Shunga dynasty, was murdered by the minister Vasudeva, who usurped the throne and founded the Kanva dynasty, which was later replaced by Satavahanas दोस्तों। ठीक है, उसके बाद इंडो ग्रीक्स आने का ज़माना हो गया। The most famous king among the Indo Greeks were Menander, okay, also called Milinda, his capital in Punjab, and converted to Buddhism by Nagasena by Milinda Panho, a Pali text. The Greeks were the first to issue coins attributable to the king and also the first to issue gold coins in India, introduced by Hellenistic art. Sakas की बात करें, the most famous ruler were Rudradaman I, who repaired Sudarshana Lake in Kathiawar region, issued first ever inscription. Okay, Vikramaditya, the king of Ujjain, was the one only who defeated Sakas दोस्तों। उसके बाद Parthians, the most famous king Gondophares, in whose reign visited India to propagate Christianity. उसके बाद आते हैं हमारे कुशन साहब, ऑल्सो कॉल्ड एची और तोचोरियंस कहा जाता था इनको। ओके, क्या कहते थे इनको? इनको या तो एची कहते थे या फिर तोचारियंस कहते थे। Okay, were nomadic people from the steppes. Kanishka was the greatest of these Kushans who started the Saka era in 78 AD दोस्तों। ओके, कनिष्का का नाम आपने सुना होगा। And Kushans were the first ruler to issue gold coins, याद रख लीजिए। सो गोल्ड कॉइन्स इशू करने वाले पहले रूलर्स कौन थे? कुशंस थे दोस्तों। Okay, and in the royal court of Kanishka a host of scholar found patronage like Parsva, Vasumitra, Ashvaghosha, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही बड़े दिग्गज पैटर्नेज हमको देखने को मिले, right. And he also patronise the green engineer Agesilaus. उसके बाद सातवाहनास या फिर इनको आंध्रास भी कहा जाता था, साउथ में है ये। Simuka, the founder of Satavahana dynasty. Satavahana were finally succeeded by Ikshvakus in AD third century. Under Satavahanas many chaityas and viharas were cut out from rock, mainly in the north west Deccan और महाराष्ट्र। फेमस टेम्पल जैसे कि नासिक हो गया, कनेरी हो गया एंड करले हो गया दोस्तों, राइट। उसके बाद आता है the official language of Satavahanas were Prakrit. The Satavahanas issued a coins mainly copper, bronze and potin, and Gautamiputra Satakarni was a famous king. Sangam age की बात करें, correspond to post Mauryan and pre Gupta period. South Indian during the Sangam age were ruled by three dynasty, ठीक है। और Pandyas their capital were Madurai, famous pearls, and Pandyas were first mention by Megasthenes दोस्तों। Okay, traded with Roman empire and embassies to emperor Augustus. Okay, चोला की बात करें तो Chola kingdom also called Chola Mandalam was situated in north east of Pandya kingdom and their capital was Kaveripattinam दोस्तों। चेरास की बात करें, their capital was Vajji Vanji. It had important trade relation with Romans. Sangam literature की बात करें, संगम वाज ए कॉलेज और असेंबली ऑफ तमिल पोएट्स दोस्तों, हेल्ड अंडर रॉयल पैटर्नेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं Madurai chaired by Agastya, Kapatapuram chaired by Tolkappiyar, Madurai which is Naiyanar. Okay, उसके बाद आते हैं Gupta period. The important rulers of Gupta period का जो पहला है चंद्रगुप्ता मौर्य, जिन्होंने जो है लिच्छावी के जो प्रिंसेस हैं उनसे शादी की दोस्तों, और वहाँ से इनका जो गुप्ता का जो एम्पायर था वो एक्सपैंड होता चला गया। He was the first Gupta ruler to acquire the title of Maharajadhiraja, very very important. Okay, Chandragupta पहले ऐसे रूलर बने हैं वन जो कि इनको टाइटल दिया गया Maharajadhiraja. Chandragupta one was able to establish authority over Magadha और प्रज्ञा एंड सकेता दोस्तों, ठीक है। उसका समुद्रगुप्ता आते हैं जो कि AD three thirty five to three eighty. Okay, he is called Napoleon of India. जी हाँ दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है कि समुद्रगुप्ता जी को क्या कहते हैं, नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है इनको, ठीक है। So Meghavarman the ruler of Sri Lanka sent a missionary to his court for permission to build a Buddhist temple at Gaya. The Allahabad pillar inscription gives detailed information about Samudragupta. It was composed by his court poet called Harisena. Okay. He assumed the titles, क्या क्या titles है, कवि राजा थे और विक्रमा था दोस्तों। उसका चंद्रगुप्ता टू आते हैं and Mehrauli inscription on iron pillar near Qutub Minar is related to him. His court was adorned by Navratnas, the chief being Kalidas and Amarasimha. Fahien जो कि एक चाइनीज पिलग्रिम है, इन्हीं के ज़माने में आए हैं दोस्तों, and defeated Saka Kshatrapa Rudrasimha three, and Chandragupta two was succeeded in killing Ramagupta, and he was the first Gupta ruler to issue the silver coins in the memory of victory over Sakas and have adopted the title Sakhari and Vikramaditya. Gupta age is called golden age of the Indian history and saw the issue of largest number of gold coins. Okay. उसके बाद आते हैं Kumara Gupta one. Chandragupta two was succeeded by his son Kumara Gupta one, and Kumara Gupta was a worshipper of god Kartikeya. Okay. He was founded Nalanda Mahavira and, uh, Nalanda Mahavira तो आप सभी लोगों को पता है, राइट? एंड स्कंदा गुप्ता की बात करें, was the last great ruler of Gupta dynasty. During his reign, the Gupta Empire was invaded by Hunas. Success in repelling the Hunas seems to be have celebrated by the assumption from the title Vikramaditya दोस्तों, ठीक है। एंड उसके बाद आता है Pushyabhuti dynasty. The greatest king was Harshavardhana, the son of Prabhakar Vardhana, and he shifted the capital to Kannauj. Huang Sang याद रख लीजिए, इन्हीं के ज़माने में आए थे दोस्तों। ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो हुआंग सैंग, ओके, सो हर्षवर्धना के ज़माने में आए थे। He established the largest monastery at Nalanda and Banabhatta adorned his court, wrote Harsha Charitra and Kadambari. Harsha himself wrote three plays जिसका नाम है प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंदा दोस्तों।
उसके बाद राष्ट्रकूटास का ज़माना आता है, founded by Danti Durga, Krishna one build the Kailasa temple at Ellora and Amoghavarsha who is compare to Vikramaditya. इन्होंने फर्स्ट कन्नड़ा पोएट्री लिखी जिसका नाम है कविराजा मार्ग दोस्तों। क्या है? Kaviraj Marg. Rashtrakutas are created for building cave shrine Elephanta dedicated to Shiva. उसके बाद गंगास आ गए, ruled Orissa. Narasimha Deva constructed sun temple at Konark, Anantavarman built Jagannath temple at Puri and Kesaris who used the rule before Gangas built Lingaraja temple at Bhubaneswar. Pallavas की बात करें, फाउंडर जो है सिम्हा विष्णु है, capital Kanchi, greatest king Narasimha Varman who founded the town of Mamallapuram and built rock cut ratnas and even pagodas. Okay, so Palas यहाँ पे देख सकते हैं with their capital at Monghyr is known for Dharmapala, their second king who founded the Vikramashila University and revealed the Nalanda University. The greatest ruler of Pratiharas was Bhoja and Khajuraho temples were built during the reign of Chandelas of Bundelkhand. Chalukyas of Vatapi founded by Jaina Simha were contemporary to Harshavardhana. Rajput divided to four clans, Pratiharas, Chauhan, Solankis and Parmaras Palva. Okay, okay. चलिए नेक्स्ट आते हैं चोलास दोस्तों। Founder of Vijayalaya, capital Tanjore है और Aditya one wiped out the Pallavas and weaken the Pandyas. उसके बाद Parantaka one capture the Madurai but was defeated by Rashtrakuta ruler Krishna three at battle of Takkolam. उसके बाद Raja Raja one led an naval expedition against Shailendra empire and conquer northern Sri Lanka. Okay, और उन्होंने राजा राजेश्वरी टेम्पल बनी, याद रख लीजिए किसने बना है, जो बृहदेश्वरा टेम्पल है तंजोर में, ये बनाया गया है राजा राजा वन के द्वारा दोस्तों, ठीक है। और राजेंद्र वन जो है annex the whole of Sri Lanka, took the title of Gangaikonda Cholapuram. जी हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूरा नॉर्दर्न श्रीलंका जो ऑक्यूपाई किए थे इनका नाम है राजा राजा वन। और राजेंद्र वन जो है उन्होंने पूरा श्रीलंका को ही ऑक्यूपाई कर लिया था और इसीलिए इनको टाइटल दिया गया गंगाईकोंडा चोलापुरम। और डांसिंग फिगर ऑफ शिवा वो के चोला पीरियड से बिलोंग करती है और यहाँ पे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी एग्जिस्ट होती है दोस्तों। So this is the end of the ancient India, ठीक है। एंशिएंट इंडिया को जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मनोहर पांडे जी ने बहुत ही समराइज वे में लिखा है दोस्तों, आपको एक क्विक रिवीजन में काम आ जाएगा। ओके, अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारे डिफरेंट बुक्स हैं, बट एक समराइज वर्जन में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो this is the best book. तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं हम मिडिवल इंडिया में दोस्तों, कि मिडिवल इंडिया में जो इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स हुए हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस कर लेते हैं।